Get the answer minus twenty centimetre. ठीक है, पिछला जब आप लोगों ने ये फॉर्मूला लगाया था तब भी आप लोगों के पास में कितनी आ रही थी, माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर आ रही थी। और जब आप लोगों ने शॉर्टकट मेथड यहां पर यूज किया then you again get the value minus twenty centimetre. ठीक है, थोड़ा सा आप यहाँ पे मॉडिफाई कर लेना भाई इसके अंदर में। यहां पर आप लोग को जो H naught by H I लिखा है ना, यहाँ पर थोड़ा सा मैग्निफिकेशन फॉर्मूले के अंदर में, क्योंकि हमें इमेज और ऑब्जेक्ट का निकालना होता है, तो ये ऊपर हमारे पास में इमेज आएगी और नीचे हमारे पास में ऑब्जेक्ट आ जाएगा। ठीक है, ये इसको उल्टा कर लेंगे हम लोग तो आपको मैग्निफिकेशन का जो फॉर्मूला मिल जाएगा। अब जो मैं बताना चाह रहा था कि ये चीजें मैं बार बार आप लोगों के साथ में रिपीट करूंगा लेंस के लिए। लेंस के लिए जब यूज होंगे तो लेंस के अंदर में थोड़ा सा डिफरेंस आ जाएगा। भाई ये सारा रब कर दूं मैं आप लोगों को, अगर कुछ इसके अंदर में स्क्रीनशॉट वगैरह लेना है तो ले लो जल्दी से। ठीक है, चलिए आगे हम बात कर लेते हैं इसको कि इसके साइन कन्वेंशन आप लोगों ने कर लिए। पहली चीज आप लोगों ने क्या पढ़ी थी, इसके बेसिक डेफिनेशंस के बारे में बात करी। फिर आप लोगों ने इसके कैसे इमेज बनती है, कैसे हमारे पास में पैरेलल पॉइंट होते हैं, क्या फोकस होता है, उनके बारे में जानकारी ली। फिर आप लोगों ने देखा कि क्या हमारे पास में साइन कन्वेंशन होते हैं। फिर आपने देखा इसका मिरर फॉर्मूला देखा, और मिरर फॉर्मूला जो हमारे पास में होता है उसके अंदर में हमें वैल्यू जो होती है वो साइन कन्वेंशन के साथ में रखनी होती है। तो उसके बारे में आपने यहां पर पूरी जानकारी ले ली कि क्या हमारे पास में साइन कन्वेंशन होते हैं। ठीक है, अब मैं शुरुआत करता हूं इसको कि क्या क्या हमारे पास में शेप्स बनेंगी, कैसे हमारे पास में इमेज बनेगी, कहां पर ऑब्जेक्ट रखेंगे, कहां कहां किस पोजीशन के ऊपर में हमारी इमेजेस बनती हुई चलेंगी। ठीक है, तो भाई दो फॉर्मूले आप लोग इसके अंदर में याद रख लेना, जब भी आपके एग्जाम में कोई क्वेश्चन पूछा जाता है डायरेक्टली आप लोगों को ये यूज करना है। पहला आप लोगों को करना है mirror formula, that is equal to one by F equal to one by V plus one by U. समझ आया कि कैसे आपको इसको यूज करना है विद साइन कन्वेंशन। इसकी शर्त यही है कि आपको साइन कन्वेंशन के साथ में इसको लेकर चलना पड़ेगा। दूसरा आप लोगों को जो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला है वो याद रखना है, एच आई यानी कि इमेज की जो हाइट है वो डिवाइडेड बाई एच नोट यानी कि ऑब्जेक्ट की जो है वो आप लोगों को रिप्रेजेंट करनी है, और माइनस we by you याद रखना आप लोगों को, minus V by U. V क्या है मेरे पास में, वी है भाई पोजीशन यानी कि location of the image from the pole, और मेरे पास में यू क्या है, यू है मेरे पास में the image की जो हमारे पास में ऑब्जेक्ट है उसकी पोजीशन है कहां से, सॉरी ऑब्जेक्ट की जो पोजीशन है कहां से भैया, पोल से हमारे पास में पोजीशन आएगी। जब मैं लेंस पढ़ाऊंगा ना आप लोगों को तो लेंस के अंदर में हमारी ये फॉर्मूला क्या होंगे, थोड़े से चेंज हो जाएंगे। जहां पर प्लस है वहां पर माइनस आ जाएगा, यानी कि वन बाई एफ है ये मेरे पास में वन बाई we होगा, बिल्कुल ऐसा ही रहेगा। यहां पर जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा वन माइनस you हो जाएगा। ओके, और ये मेरे पास में जो मैग्निफिकेशन है ये क्या रहेगा मेरे पास में, ये तो सेम रहेगा H I divided by H naught, लेकिन ये जो मेरे पास में नेगेटिव का निशान आ रहा है ना, ऊपर वाले में पॉजिटिव था ये नेगेटिव था, इसके अंदर में उल्टा हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा और ये मेरे पास में आने वाला है we by you के नाम से यहां पर रिप्रेजेंट कर लेंगे। ठीक है, तो आप लोग को समझ आया कि लेंस के अंदर में और मिरर के अंदर में ज्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, चीजें वही रहेंगी, सब कुछ हम उन्हीं को यहाँ पर यूज करते हुए चलेंगे। और एक तीसरा फॉर्मूला जो आप मैंने आपको मैंने एग्जाम के लिए डायरेक्ट बताया, that will be equal to क्या हो जाएगा हमारे पास में यू एफ दोनों का मल्टीप्लीकेशन डिवाइडेड बाई आपको यू माइनस फोकल लेंथ, ये फोकल लेंथ आप लोगों को यहां पर रिप्रेजेंट कर देंगे। ये तीन फॉर्मूला आप लोगों को कुल मिला के हमें छह फॉर्मूला याद करने हैं, ठीक है। ये मेरे पास में छह फॉर्मूला हो गए, एक और हम जब निकालेंगे तो यहां से इमेज का और निकाल लेंगे, तो आपके एग्जाम के लिए वहां पे क्वेश्चन डायरेक्टली आप उनको यूज करके अटेम्प्ट कर सकते हैं। कुछ एक के दिमाग में होगा कि ये बताओ कि पॉजिटिव कब लेनी है। भाई पॉजिटिव हम लेंगे, अभी आगे ले चलेंगे जब लेंस के बारे में हम डिस्कस करेंगे, वहां पर उन चीजों को बहुत अच्छे से हम समझने की कोशिश करेंगे। अब मैं बात करता हूं डिफरेंट डिफरेंट शेप्स पर हमारी जो इमेजेस ऑब्जेक्ट रखी होगी एक कॉन्केव मिरर के सामने, तो कैसी इमेजेस बनाएगा वो। फिर हम बात करेंगे कॉन्वेक्स मिरर को लेके कि कॉन्वेक्स मिरर के सामने कोई ऑब्जेक्ट रख दी गई है तो वो किस तरह की हमारे पास में इमेजेस बनाएगा और किस किस पॉइंट पर बनाएगा। तो उसका एक बेसिक मैं आप लोगों को यहां पर दिखा देता हूं, एक थोड़ी सी माइंड मैपिंग करवाने की कोशिश करता हूं आप लोगों के साथ। मान लो ये मेरे पास में एक कॉन्केव मिरर है भाई, ठीक है, कॉन्केव मिरर है, और ये मेरे पास में इसका प्रिंसिपल एक्सिस है, ये मेरे पास में प्रिंसिपल एक्सिस है, ये इसका क्या कहलाएगा, यहां पर हम बोलेंगे इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर है, और ये मेरे पास में यहां पर मैं मान लेता हूं इसका रहेगा फोकस, ये आप लोगों ने फोकस बोल दिया भाई, ठीक है। पहली पोजीशन, पहली पोजीशन ये हो सकती है कि जो मेरे पास में इमेज रखी हो, सॉरी ऑब्जेक्ट रखी हो। ऑब्जेक्ट का मतलब होता है, पहली चीज तो ये समझो कि इंफिनिटी होता क्या है भाई। क्या इंफिनिटी ये होता है कि मान लो आप अपने घर में बैठे हुए हैं और आपसे 100 किलोमीटर दूर कोई चीज इंफिनिटी पे है, बिल्कुल आप लोग अगर उसको कंसीडरेशन करना चाहें तो कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं यहां पर मिरर के बात, बारे में बात करूं, स्फेरिकल मिरर्स के रिगार्डिंग हम बात करते हैं, तो उसका मतलब ये होता है कि जो भी आपने मिरर कंसीडरेशन में लिया है उसका जो रेडियस बनेगा, यानी कि इसका जो रेडियस बन रहा है या फिर सेंटर ऑफ कर्वेचर है, तो उसके रिस्पेक्ट में जो उसका अपर्चर है उसके रिस्पेक्ट में उसका जो रेडियस बना है उसके रिस्पेक्ट में जो डिस्टेंस ले रहे हो वो या तो 100 गुना हो उससे, या फिर हम बोले कि उससे लार्जर देन हो, यानी कि ग्रेटर देन उसकी वैल्यू के हो, तो आप उसको एक इन्फिनिटी पोजीशन पर मान सकते हैं। मान लो मेरे पास में ये 1 सेंटीमीटर है, ठीक है, मैंने कहा एक ऑब्जेक्ट है वो 10 सेंटीमीटर पर रखा हुआ है, एक मैंने कहा कि एक ऑब्जेक्ट जो है 10 सेंटीमीटर पर रखा है और एक मेरे पास में 100 सेंटीमीटर पर रखा हुआ है, ठीक है। तो आप इन पोजीशन को उस मिनिमम जो आप लोगों ने गिलास यूज किया है उसके लिए आप इनको इन्फिनिटी मान सकते हैं, क्योंकि इसके कंपेरेबल नहीं है, वो इसके कंपैरिजन में नहीं है। यहां पर अगर मैं 10 बोल दूं, ये 100 बोल दूं और इसको मैं 1000 बोल दूं तो भी ये इसके कंपैरिजन में नहीं है। तो ऐसी डिस्टेंसेस को हम क्या बोलते हैं कि वो उसके लिए इनफाइनाइट का काम करेंगे, ठीक है। तो यहां पर जब भी इनफाइनाइट का काम कर रहा हूं तो इसका मतलब ये नहीं कि मैंने मिरर यहां पर रखा हुआ है और जो लाइट है बहुत दूर से आ रही है, हजारों किलोमीटर से आ रही, नहीं नहीं, इसके साइज के अकॉर्डिंग हम उसको बात करते हैं। चलो यहां पर मेरे पास में कोई रे आ रही होगी, ये मेरे पास में इंफिनिटी हो गई है, यानी कि जो पहली पोजीशन रहेगी मेरे पास में ऑब्जेक्ट की वो कहां पर हो सकती है, किसी भी इंफिनिटी पोजीशन पर हो सकती है, ठीक है जी, इंफिनिटी पोजीशन पर हो गई है। अब जैसे जैसे हम चलेंगे तो कहीं ना कहीं एक फाइनाइट डिस्टेंस आ जाएगी, यानी कि जो मेरे पास में सेंटर ऑफ कर्वेचर है उसके आसपास में कोई डिस्टेंस आ गई है, तो आप कहेंगे कि दूसरी जो पोजीशन बनने वाली है मेरी ऑब्जेक्ट की वो बिहाइंड सी बनेगी, यानी कि दूसरी पोजीशन ये होने वाली है मेरी ऑब्जेक्ट की। तीसरी पोजीशन क्या हो सकती है, ये तो पूरा रीजन एक ही रहेगा ना, इस पॉइंट से यहां तक इंफिनिटी तक चले जाओ तो दूसरा पॉइंट हो गया ये। तीसरा पॉइंट ऑब्जेक्ट कहां हो सकती है, तीसरे पॉइंट के अंदर में जो ऑब्जेक्ट है वो मेरे पास में सेंटर ऑफ कर्वेचर पर हो सकती है।
फिर थोड़ी आगे बढ़ो, सेंटर ऑफ कर्वेचर से वो फोकस के बीच में कहीं पर भी हो सकती है, तो हम उस पूरी लोकेशन को मान लेते हैं कि वो मेरे पास में लोकेशन नंबर 4 है। अगला पॉइंट बताएगा कोई मेरे को कहां पर हो सकती है? बिल्कुल यहां पर वो रहेगी फोकस के ऊपर में, यहां पर फोकस के ऊपर में रख लिया तो आपने मान लिया कि पांचवी पोजीशन है। और लास्ट जो मेरे पास में बनने वाली है वो कहां पर बनेगी? वो यहां बनेगी, कहां पर? पोल और फोकस के बीच में। तो आपने कहा कि ये मेरे पास में सिक्स्थ पोजीशन है। यानी कि केवल और केवल आपको कितनी पोजीशंस के बारे में बात करनी होती है, केवल और केवल आपको छह पोजीशंस के बारे में एक कॉन्केव मिरर को लेकर डिस्कस करना होता है कि इसकी इमेजेस कैसे डिजाइन होंगी। जब भी हम इसकी इमेजेस के बारे में बात करेंगे तो इसके चार थंब रूल आप लोग को याद रखने हैं, जो स्टैंडर्ड रूल्स होंगे हमारे पास में, जो इस पूरी कैलकुलेशन को हमारे लिए इजी बना देंगे। पहले हमारे पास में जो रूल रहेगा, जो हमारा पहला रूल है वो ये कहता है, अभी आप लोगों ने पढ़ी है वो सारी चीजें, कि अगर मेरे पास में कोई मिरर है, कोई भी मेरे पास में कॉन्केव मिरर है, कॉन्वेक्स मिरर है, कैसा भी मिरर हो, अगर कोई रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है तो कहां से पास होके जाएगी? वो उसके फोकस से पास हो जाएगी। यानी कि पहली रे आप लोग को ऐसे इंसिडेंट करवानी है कि जहां पर आपकी ऑब्जेक्ट रखी हुई है वहां से पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस डालो। पहला जो रे आपको डालना पड़ेगा, क्योंकि हमें पता है कि जो भी इमेज डेवलप होती है वो दो या दो से ज्यादा जब रिफ्लेक्टेड रेज आपस में मीट होती है तो वहां पर एक इमेज का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो यहां पर जो एक रे मैंने ये डाल दी, दूसरी रे आप लोगों को कुछ ऐसे कंसिडरेशन में लेके आनी है। दूसरा रूल ये कहता है, दूसरा थंब रूल आप लोग ये कह सकते हैं कि अगर मेरे पास में कोई रे है, कोई रे है और वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही है ये ऐसे, तो वो रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी उसी डायरेक्शन में। ये मेरे पास में रिफ्लेक्ट बैक हो गई उसी डायरेक्शन के अंदर में। यानी कि दूसरा रूल मेरे पास में क्या है कि कोई भी रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती है वो मेरे पास में इसी डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट बैक हो जाती है। किसी को इसको समझने में डाउट है या नहीं है ये बताओ मेरे को कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से वापसी कैसे आ जाती है। देखो भाई, आप लोगों को मैंने बताया था कि मेरे पास में जो एक स्पेरिकल होता है, स्पेरिकल बॉल जो होती है इस तरह की, तो इसका जो सेंटर ऑफ कर्वेचर कहां पर है, ये मेरे पास में सेंटर है, ये मेरे पास में रेडियस है, ये रेडियस है, ये रेडियस है। अब मान लो आपने इसके सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास कर दी कोई रे, ये मेरे पास में सेंटर ऑफ कर्वेचर से आप लोगों ने रे पास कर दी है, तो मेरे को ये बताओ कि यहां पर एंगल कितना बन रहा होगा नॉर्मल के साथ में, क्योंकि जो रे सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी उसका जो रेडियस होता है जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही है वही उसका नॉर्मल होता है, वही तो उसका नॉर्मल होता है। तो यहां पर रे क्या करेगी, उसके नॉर्मल के अलोंग आ रही है, यानी कि एंगल आई कितना बन रहा है उसके साथ में, जीरो बन रहा है। तो रिफ्लेक्ट क्या होगा, मान लो इस इस पोजीशन पर वो टकराई, तो इस पोजीशन पर टकराने के बाद में क्या होगी, उसी डायरेक्शन में वापसी चली जाएगी, क्योंकि angle of incidence equal to angle of reflection करना है। तो यहां पर एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होने वाला है, that will also equal to zero. तो ये जीरो होने के लिए उसे क्या करना पड़ेगा, उसी पाथ को अपना तुरंत ट्रांसवर्स कर लेना पड़ेगा, उसी डायरेक्शन में रिटर्न बैक हो जाएगी। यानी कि दूसरा रूल आपने पढ़ा कि मेरे पास में कोई भी रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाएगी तो वो रिटर्न बैक हो जाती है। क्यों रिटर्न बैक हो जाती है, क्योंकि जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से रे गिरती है इस इसके सरफेस पे जो रेडियस होता है वही उसका नॉर्मल डिफाइंड होता है उस पर्टिकुलर सरफेस का। चलिए यहां तक आप लोगों ने देखा इसको। तीसरे पॉइंट की मैं बात करूं, तीसरा पॉइंट ये कहता है कि आपने कोई भी मिरर लिया है, कोई भी मिरर लिया है, अगर इसके ऊपर में आपने पोल पे या किसी भी सरफेस के ऊपर में, किसी भी सरफेस के ऊपर में एक रे इंसिडेंट करवाई है, हम कंसीडरेशन में इसके अंदर में ज्यादातर पोल का लेंगे तो पोल से हमारे लिए इजी हो जाता है चीजें सोल्व करना। ये मान लो एंगल थीटा पे मेरे पास में गई है, तो ये जो रिफ्लेक्ट बैक होगी ये भी मेरे पास में थीटा एंगल से ही होगी। ओके, ये आप लोगों ने एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के बारे में बहुत अच्छे से इसकी जानकारी ले रखी है कि ये मेरे पास में थीटा एंगल होगा और ये भी मेरे पास में थीटा एंगल बन के आएगा, क्योंकि लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन यही कहते हैं। और चौथा जो मेरे पास में थंब रूल है वो ये कहता है कि अगर कोई भी रे, कोई भी रे आपको, अगर इनमें से कोई भी रे नहीं मिल रही है तो आपको क्या करना है, एक रे ऐसी बनाओ कि जो मेरे पास में फोकस से पास हो रही हो, जो मेरे पास फोकस से इंसिडेंट हो रही हो, फोकस के थ्रू इंसिडेंट हो रही हो और रिफ्लेक्ट बैक होगी कहां से, वो रिफ्लेक्ट बैक हो जाती है पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। कहीं ये ऐसा तो नहीं कि ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं। इसमें आपने क्या कहा कि पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आती है तो वो पास हो जाती है फोकस से, और इसके अंदर मैं क्या कह रहे हो कि फोकस से कोई जाती है तो वो पैरेलल हो जाती है प्रिंसिपल एक्सिस के। बिल्कुल सेम यही जो चीजें हैं, इनको हमने अपोजिट डायरेक्शन में बोल दिया। दूसरा आप लोगों ने कहा कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से वो रिटर्न बैक हो जाती है, इसमें कोई नई चीज नहीं बताई, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन को यहां पर यूज करके मैंने समझा। इसके अंदर में भी शायद मैंने कोई नई चीज नहीं बताई है, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर में आप देख रहे हैं कि ये मेरे पास में क्या सेंटर ऑफ कर्वेचर है, और ये जो रे मीट कर रही है किससे, पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर को, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो भी लाइन पास होती है, पहली क्लास के अंदर में पहला ही पॉइंट मैंने आप लोगों को बताया था कि वो उसका क्या होता है, नॉर्मल होता है। तो ये नॉर्मल के साथ में एंगल थीटा बना रही है, तो रिफ्लेक्टेड रे भी एंगल कितना बनाएगी, थीटा बनाएगी। उन्हीं लॉज को यहां पर मैंने यूज कर लिया है और इन्हीं थंब रूल का यूज करके मैं यहां पर इसको डिफाइन करने वाला हूं। मेरे पास में जो भी ये छह पोजीशंस यहां पर हमने यूज करी है। चलिए बात करते हैं इन्हीं छह पोजीशन को लेके। ये पॉइंट अब भाई आप लोग नोट कर लेना, इसको जल्दी से इसकी स्नैपशॉट ले लो, ठीक है। चलो भाई पहला कैसे लेता हूं, जब मेरे पास में रे जो है वो इंफिनिटी से आ रही है। जब रे इंफिनिटी से आ रही होगी तो क्या क्या केस बनेंगे, क्या क्या हमें चेक करना होगा उसके अंदर में। तो इसके अंदर में पहले मेरे पास में ये रे थी, ये मेरे पास में मिरर रखा हुआ है। चलो भाई ये इसके ऊपर में इंसिडेंट हो गई है एट पी, ये मेरे पास में पॉइंट है, ये मेरे पास में सेंटर ऑफ कर्वेचर है, और रे कहीं यहां से आ रही होगी। तो रे जो आ रही होगी वो यहां से आ रही होगी और यहां इसके फोकस से पास होगी। पहली रे मुझे बोला गया था कि भाई आप लोग को क्या करना है, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस लेके चलना है। तो आप कितनी भी रे लेके आओ यहां से, कितनी भी रे आप इंसिडेंट करवाओ, सारी इस पॉइंट से पास करेंगी फोकस से, ठीक है। अब इसकी प्रॉपर्टी जो हमें याद रखनी है, एग्जाम में पूछी जाती है, वो ये पूछेगा कि भाई मेरे को बताओ कि इमेज की पोजीशन कहां है। इमेज की पोजीशन कहां बनेगी, इमेज की पोजीशन बन रही है भाई ये एट फोकस बन रही है, ठीक है। दूसरा चीज इसके अंदर में पूछेगा कि भाई मेरी जो इमेज है वो मैग्नीफाइड है या फिर मेरे पास में उसका डिमिनिश्ड बनी है। तो आप इसको बहुत इजीली समझ सकते हैं कि मान लो मेरे पास में एक फॉर्मूला था मैग्निफिकेशन का, that is given by V minus U आप लोगों ने दिया था।
ठीक है। तो v मेरा कहां पर बनेगा, ये भाई आप लोगों ने दे दिया v, और ये नीचे क्या बन रही है, u कहां पर है, इंफिनिटी पोजीशन पर रखा हुआ है, तो इंफिनिटी पोजीशन पर रखा हुआ है, तो ये आपके ने लिखा भाई u मेरा इंफिनिटी पोजीशन पे है, और something divided by infinity it will give zero, यानी कि वो हाईली डिमिनिश्ड मेरे पास में बनने वाली है जब मैं फोकस की बात करता हूं। ये समझ में आया ना कि यू मैंने इंफिनिटी क्यों रख दिया, क्योंकि मेरा जो पहला केस मैंने कंसिडरेशन में लिया है वो मेरे पास में इंफिनिटी पॉइंट पर पोजीशन है किसकी, ऑब्जेक्ट की रखी हुई है। तो आप लोगों ने यहां से कर दिया, तो आप लिख सकते हैं इसको हाईली डिमिनिश्ड, हाईली डिमिनिश्ड यहां पर रखी हुई, यानी कि वो बहुत छोटी है, ज्यादा हमारे पास में मैग्नीफाइड उसका नहीं है, ठीक है। अब इसके आगे हम बात करते हैं, एक दो पॉइंट्स और आएंगे, उनको मैं दोबारा इसके साथ में कोरिलेट करूंगा जब एक चीज आप लोग को बताऊंगा कि रियल और इन्वर्टेड चीजें क्या होती हैं, ठीक है। फिर मेरे पास में रियल और वर्चुअल इमेज क्या होती है, ठीक है, इरेक्ट और इन्वर्टेड क्या होता है, ठीक है। दूसरा मैं बात करता हूं, दूसरी जो पोजीशन होगी मेरे पास में, जल्दी से देखो कि दूसरी जो पोजीशन होगी कहां पर रखना है भाई मेरे को, बियॉन्ड सी रखना है, यानी कि सी से पीछे रखना है। तो सी के सी मान लो यहां पर मेरे पास में ये है और यहां पर मैंने ऑब्जेक्ट को रख दिया, ये वाला पॉइंट मैंने यहां पर रख दिया, ये मेरे पास में ऑब्जेक्ट जो वो ए बी है, यानी कि कुछ लीनियर लेंथ है उसके पास में, कुछ उसके पास में लेंथ यहां पर गिवन है, ए बी से आपने उसको रिप्रेजेंट कर दिया। अब याद करो कि मैंने आप लोगों को कुछ रूल्स बताए थे। क्या रूल बताए थे भाई? कि पहला रूल ये कहता है कि आपको रे को एक ऐसा इंसिडेंट करवाना है जो कि पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आ रही हो। तो पहली रे जो है वो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस डालो भाई, ये आपने प्रिंसिपल एक्सिस डाल दी। ये चार थंब रूल ही इसका पूरा कंक्लूजन है, चाहे आप कॉन्केव मिरर पढ़ेंगे, कॉन्वेक्स मिरर पढ़ेंगे, कॉन्केव लेंस पढ़ेंगे, कॉन्केव कॉन्केव और कॉन्वेक्स लेंस पढ़ेंगे, तो सब वहां पर ये चीजें यूज होने वाली है बार बार में। वहां पे थोड़ी सी चीजें और चेंज हो जाएंगी, एक दो चीज और रूल वहां पर जुड़ जाएंगे। तो पहली रे मैंने ये डाली भाई, ये आ गई है, ये मेरी फोकस से पास होगी, नीचे तक जा रही होगी। क्या मेरी कोई इमेज यहां पर डेवलप हुई है इस ऑब्जेक्ट की? Answer is no. मुझे एक रे और निकालनी पड़ेगी, क्योंकि एक लाइन से मैं तो चाहे इंफिनिटी तक चला जाऊं, ये तो कहीं मीट नहीं करने वाली है। देखो इस रे से, इस ऑब्जेक्ट से ना इंफिनिटी रेज निकल रही है, ऐसा नहीं कि एक ही रे आ रही होगी, हर पॉइंट से इसकी रेज निकल रही होगी। लेकिन मैं ये पॉइंट कंसिडर कर रहा हूं कि मान लो आप एक मिरर के सामने खड़े हैं और मिरर से आपके सिर से जो आपका सर है वहां से केवल एक रे निकल रही है, उसको मैं कंसिडरेशन में ले रहा हूं। आपकी पूरी बॉडी से no doubt infinite number of rays निकल रही है, लेकिन वो सारी इनफाइनाइट यहां पर रिप्रेजेंट करूंगा तो बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाने वाला है। चलिए अब दूसरा जो पॉइंट था मेरे पास में, मैंने कहा था ना कि इसका एक अपोजिट भी हम यूज करके देख सकते हैं। तो दूसरा अपोजिट क्या बोलता है कि अगर मेरे पास में कोई रे फोकस से पास होती है तो वो क्या हो जाएगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस हो जाएगी। तो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस ये होगी भाई, ये आ गई है। अब बताओ मेरे को कि रे वन अगर ये है मेरे पास में और रे टू मेरे पास में ये है, तो जो रिफ्लेक्टेंस, ध्यान से सुनना इस पॉइंट को, कि हमें इमेज केवल और केवल उन लाइन को लेके कंसिडरेशन में लेनी होती है जो कि आफ्टर रिफ्लेक्शन मीट कर रही है। इंसिडेंट रे का यूज मत कर लेना इसके अंदर में, वरना गलत हो जाएगा आप लोगों का। जो भी हमारे पास में रिफ्लेक्टेड रेज होती है केवल और केवल उन्हीं को हमें कंसिडरेशन में लेके चलना पड़ता है जब मिरर से टकराने के बाद में किस पॉइंट पर मीट करी है। तो आपने देखा कि भाई एक रे ये आ रही थी रिफ्लेक्टेड और एक रे ये आ रही है मेरे पास में रिफ्लेक्टेड, तो ये यहां पर मीट कर गई है।
तो यहां पर अगर ये मीट कर गई है तो इस पॉइंट के ऊपर में ये पॉइंट बना है किसका, ए डैश बन जाता है जब भी इमेज को हम रिप्रेजेंट करते हैं ए डैश, क्योंकि ये रे जो आ रही थी दोनों ये हमारे पास में ए पॉइंट से आ रही थी, तो ए पॉइंट से आने वाली ये रे और ए पॉइंट से आने वाली ये रे दोनों यहां पर मीट कर गई है, मतलब मेरे पास में ए डैश यानी कि उसका बन गया, जो उसका टॉप एंड था उसकी मेरे पास में इमेज बन गई। जब हम सभी पॉइंट्स की यहां पर कंसिडरेशन में लेंगे तो हर पॉइंट का यहां पर ही आप लोग को क्या मिलने वाली, इमेज मिलने वाली है। तो आप सबको इनको ज्वाइन कर देंगे, then you will get the image here, ठीक है, आप लोग को यहां पर इमेज मिल जाएगी। और ये जो बनने वाली है दिस इज बी पॉइंट और ये मेरे पास में ए पॉइंट हो गया। अब इसकी जो प्रॉपर्टीज है उनको यहां पर डिफाइन करना शुरू करते हैं। पहली चीज कि इमेज बनी कहां पर भाई, तो इमेज आपने कहा कि ये जो बनी है मेरे पास में, ये बनी है बिटवीन सी एंड एफ, यानी कि फोकल लेंथ और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में बनी है। आप देख रहे हैं ना कि जैसे जैसे मैं ऑब्जेक्ट को आगे की तरफ में लेके जा रहा हूं तो इमेज जो वो इस साइड में खिसकनी शुरू हो गई है। पहले फोकस पे थी, अब यहां जाएगी, फिर थोड़ी देर बाद यहां जाएगी, फिर यहां जाएगी और फिर इन्फिनिटी पे चली जाएगी। आप मिरर की तरफ में जाएंगे, इमेज उल्टे चलती चली जाएगी, फिर एकदम चेंज आएगा, एक एसिम्प्टोट आएगा और आप देखेंगे कि बहुत पास चलेगी तो आपकी इमेज मिरर के पीछे की साइड में यानी कि वर्चुअल बननी शुरू हो गई है। चलिए कहां पर बनी है भैया, ये मेरे पास में बनी है बिटवीन सी एंड एफ, ये बन गई है। अब दूसरा आप लोगों से पूछ लिया जाए कि भाई क्या मैग्नीफाइड होगी या नहीं होगी, तो आप खुद मेरे को बताओ कि आपने एक फॉर्मूला पढ़ा था मैग्निफिकेशन का, that is equal to minus V divided by U. यहां पर यू बड़ा है या फिर वी बड़ा है? भाई आपको पता है कि यू मेरा बड़ा है, यहां पर जो इमेज की जो ऑब्जेक्ट की जो पोजीशन है वो ये है, इमेज की पोजीशन ये है। आप लोग को बताया ना मैंने कि कैसे इसको कैलकुलेट करते हैं, सारी पोल से हमें कैलकुलेट करने के चलनी पड़ती है। तो पोल से आपने कैलकुलेट किया, this is U and this is V. तो आप देख पा रहे हैं कि वी यू हमारा ज्यादा है और वी हमारा कम है, तो नीचे वाला डिनोमिनेटर किसी चीज का ज्यादा होगा, तो जो हमारे पास में इसका जो रिजल्ट आने वाला है दैट इज लेस. यानी कि आप कह सकते हैं कि यहां पर मैग्नीफाइड नहीं बनेगी, लेकिन हमारे पास में क्या होगी, डिमिनिश्ड जरूर बनेगी। इसके अंदर में क्या था, हाईली डिमिनिश्ड थी, इसके दूसरे के अंदर में हमारे पास में क्या बन रही है, ये डिमिनिश्ड बनेगी, यानी कि ज्यादा बड़ी नहीं बनेगी लेकिन मैग्नीफाइड भी नहीं बनती इसके अंदर में। चलिए दो पॉइंट आप लोगों ने नोट कर लिए। अब आप लोगों से जो पूछा जाता है इसके अंदर में कि जो मेरे पास में इमेज बनेगी वो रियल होगी, सॉरी रियल होगी या वर्चुअल होगी। देखो रियल और वर्चुअल को बहुत अच्छे से समझते हैं हम। रियल का मतलब होता है कि मेरे पास में जो रिफ्लेक्शन के बाद में रिफ्लेक्शन के बाद में जो रेज हैं वो एक्चुअल में मीट कर जाएं। यहां पर रेज थी मेरे पास में, एक्चुअल में मीट कर गई थी, तो यहां पर अगर रे मीट कर गई है तो आप कहेंगे कि ये मेरे पास में कैसी इमेज बनेगी, रियल इमेज बनेगी। और जब हम प्लेन मिरर की बात कर रहे थे तो ये जो पॉइंट था मेरे पास में, यहां से रे आप लोगों ने यहां पे डाली थी, एक एक रे यहां से डाली थी, तो ये रे ऐसे चली गई थी और ये रे थी वो मेरे पास में वापसी आ गई थी। तो क्या कभी भी ये रे आपस में मीट हो पा रही थी, आप लोगों ने देखा था रे तो कभी मीट नहीं हो पाई थी। तो आप करते क्या थे इसके लिए, इसके लिए क्या करते थे, इन रेज को पीछे की डायरेक्शन में एक्सटेंड कर देते थे। पहला ही कंसेप्ट आप लोगों को समझाया था मैंने इसी को लेके। फिर हम देखते हैं कि अगर हमारी आंखें यहां पर हम खड़े हुए हैं तो अगर मैं इस मिरर को हटा दूं तो हमें ऐसा लगेगा कि जो ऑब्जेक्ट है वो यहां पर रखा हुआ है।
तो ये जो इमेज बनी है, ये जो इमेज बनी है जिसको बोला जाता है वर्चुअल इमेज के नाम से हम जानते हैं। यानी कि मेरे पास में जो इमेज बनी है जो वो एक्चुअल मीटिंग आफ्टर रिफ्लेक्शन नहीं बनी है, क्योंकि ये रिफ्लेक्टेड तो ये होगी मेरे पास में और एक मेरे पास में ये होगी जो इस डायरेक्शन में जा रही है, कभी भी मीट नहीं होंगी, इनफाइनाइट तक चले जाओ, ये एक्सटेंड, इन दोनों के बीच में गैप बढ़ता चलेगा। लेकिन जैसे आप इनको पीछे की डायरेक्शन में एक्सटेंड करवा देंगे then you will get कि वहां पर इन दोनों रेज का आपस में मीट हो गया है, तो आप कहेंगे कि मेरे पास में जो इमेज बनी है वो मेरे पास में वर्चुअल इमेज बनी है। ठीक है, ये कंसेप्ट आप लोगों को समझ में आया। चलिए ये समझ आया है तो इसको आप इजीली आंसर कर सकते हैं। जो दूसरा पॉइंट मैंने आप लोगों से पूछा है कि मेरे पास में जो इमेज थी वो रियल है या वर्चुअल है, तो सबसे पहले रिफ्लेक्टेड रेज को पकड़ो जहां से आप लोगों ने इमेज बनाई है। तो आपने पहली रे ये गई और दूसरी रे ये आई है मेरे पास में, तो इस पॉइंट पर ये एक्चुअली मीट करी है। जैसे आप सिनेमा हॉल के अंदर में, थिएटर के अंदर में जाते हैं तो आपको दिखता है कि जो स्क्रीन के ऊपर में लाइट गिर रही है, पीछे जो प्रोजेक्टर रखा हुआ है तो वहां से जो लाइट गिर रही है तो एक्चुअल में मीट हो रही है वहां पे, जिसके बाद में वहां पर इमेजेस की फॉर्मेशन हो रही है, तो वो हमारे पास में जो बनने वाली चीज है वो रियल इमेज होती है। यानी किसने किस तरह की इमेज बनाई मेरे पास में, रियल इमेज बनाई भाई। चौथा इसके अंदर में जो पॉइंट पूछा जाता है ना, वो चौथा पॉइंट ये है कि भाई मेरे पास जो इमेज बनी है वो इन्वर्टेड बनी है या फिर इरेक्ट बनी है। तो इन्वर्टेड और इरेक्ट का मतलब ये होता है कि मान लो ये मेरे पास में प्रिंसिपल एक्सिस है और प्रिंसिपल एक्सिस के अंदर में जो टॉप एंड है इसका ए और बी मेरे पास में एक ऑब्जेक्ट रखी हुई है, इसका टॉप एंड ऊपर की साइड में है और बॉटम एंड इसका इसके प्रिंसिपल एक्सिस पे है। अगर इसकी इमेज जो बने वो भी बिल्कुल हमारे पास में प्रिंसिपल एक्सिस के पास में बने और जिसका टॉप एंड हो वो भी हमारे पास में ऊपर की साइड में हो और बॉटम एंड है वो नीचे की साइड में हो, तो हम कहेंगे कि ये जो इमेज बनी है ये मेरे पास में इसकी इरेक्ट इमेज बनी है। और इन्वर्टेड का मतलब होता है कि मेरे पास में जो इमेज बनी है इसकी ये कुछ ऐसी होगी कि जो टॉप एंड था वो इसके नीचे की डायरेक्शन में चला गया और जो बॉटम एंड है वो अभी भी इसी पॉइंट पर रह गया। यानी कि जो मेरे पास में टॉप एंड है वो अगर बॉटम बन जाए, बॉटम एंड क्योंकि हमारे पास में प्रिंसिपल एक्सिस पे है तो उसकी कोई पोजीशन चेंज नहीं होती इसके अंदर में, तो बस सिर्फ इतना होता है कि टॉप एंड बॉटम बन जाए तो हम बोलते हैं कि ये मेरे पास में जो इमेज बनी है this is inverted image. अब मेरे को यहां पर बताओ इसके अंदर में कि मेरी जो इमेज बनी है वो ए एंड अभी ऊपर की साइड में या नीचे की साइड में आ गया। बिल्कुल सही समझा आप लोगों ने कि यहां पर जो मेरा टॉप एंड है वो कहां गया, नीचे की साइड में आ गया, यानी कि ये जो फॉर्मेशन कर रहा है that is inverted image. तो ये चार पांच पॉइंट होते हैं जो आप लोगों से बार बार एग्जाम के अंदर पूछा जाता है और आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसके लिए कौन सी चीज हम यहां पर यूज करें, क्या रियल होता है, क्या हमारे पास में इरेक्ट होता है। चलिए अब मैं बात करता हूं दूसरा केस आप लोगों ने देख लिया कि दूसरे केस में मैं इसके पीछे लिख के चल रहा था, अब आप आगे की चीजें बड़ी स्मूथ हो जाएंगी, उनमें ज्यादा हमें टाइम नहीं लगने वाला है। तीसरा केस की बात कर लेते हैं भाई। तीसरा केस कौन सा आएगा, जब हमने उसको सेंटर ऑफ कर्वेचर पर रख दिया, यानी कि ये मेरे पास में मिरर है और ये मेरे पास में इसका प्रिंसिपल एक्सिस आप लोगों ने डाल दिया, दिस इज फोकस, और ये मेरे पास में सेंटर ऑफ कर्वेचर है। यहां पर आप लोगों ने ऑब्जेक्ट रखा, पहली रे, पहली रे किसके पैरेलल डालूं, पहली रे मुझे डालनी पड़ेगी प्रिंसिपल एक्सिस के, ये गई भाई, और ये रिफ्लेक्ट बैक होके यहां पर आ गई है। दूसरी रे क्या करूं मैं, दूसरी रे आप कर सकते हैं कि इसके फोकस से पास करवा सकते हैं, ये फोकस से पास गई और ये यहां कहीं मिलेगी, यानी कि जो मेरे पास में थी ऑब्जेक्ट रखी हुई थी, जहां पर ऑब्जेक्ट रखी हुई है उसी पॉइंट पर मेरे पास में इमेज बन गई है, यानी कि ये पॉइंट यहां पर बन गया भाई, ठीक है। ये थोड़ा सा जूम हो गया, थोड़ी नीचे मैंने इसके अंदर मीट करवा दी, लेकिन आप इसके कंसेप्ट को भी समझने की कोशिश करना, ठीक है। कैसे हम इसका निकालेंगे कि मेरे पास में जूम मिलेगी या सेम साइज का मिलेगा। चलिए अब इसके पॉइंट्स यहां पर डिफाइन करने की कोशिश करते हैं, क्या क्या मेरे को इसके अंदर में मिल रहा है। पहली चीज, जब आपने सी पर रखी यानी कि उसके सेंटर ऑफ कर्वेचर पर रखी ऑब्जेक्ट को, तो आपको जो मिल रहा है कहां पर मिलेगी इमेज, एट सी ही मिलेगी, यानी कि जो सेंटर ऑफ कर्वेचर था वहीं पर मिलने वाली है। चलिए दूसरे की मैं बात करता हूं मेरे पास में कि डिमिनिश्ड होगी, सेम साइज होगी या मैग्नीफाइड होगी। तो आपको मैग्निफिकेशन का एक फॉर्मूला बताया मैंने कि minus V divided by U, तो वी की भी वही डिस्टेंस है और यू की भी वही डिस्टेंस है, तो क्या मैग्नीफाइड मिलेगी, नहीं मिलेगी, यानी कि सेम साइज मिलेगा, क्योंकि दोनों की वैल्यू मेरे पास में क्या सेम है। तो आप लोग यहां से निकाल सकते हैं कि जब सेंटर ऑफ कर्वेचर पर होगी तो उसकी जो इमेज बनेगी वो मेरे पास में सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ही बनेगी और सेम साइज की ही बनेगी। तीसरा मैं बात करूं इसके अंदर में कि जो मेरे पास में इमेज बनने वाली है वो रियल बनेगी या फिर वर्चुअल बनेगी। तो आप देख सकते हैं कि जो आफ्टर रिफ्लेक्शन जो रेज आ रही है ये आ रही है और दोनों एक्चुअल में यहां पर मीट कर रही है, तो आप कहेंगे कि जो रेज में यहां पर मीट कर रही है this is a real image formation. Fourth point की बात करें कि भाई ये रियल सॉरी इन्वर्टेड बनेंगी या इरेक्ट बनेंगी, तो आप खुद देख के बताओ कि इसका टॉप एंड नीचे आ गया ऊपर के ऊपर है। बिल्कुल यहां पर आप लोगों ने कहा कि भी इसका टॉप एंड है वो नीचे की साइड में आ गया, यानी कि मेरे पास में क्या बनने वाली है, इन्वर्टेड इमेज बनने वाली है। अब जाओ उस क्वेश्चन के ऊपर में जो मैंने आप लोग को दिया था एक एग्जाम अभी थोड़ी देर पहले कि मेरे पास में जो ऑब्जेक्ट है वो माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर पर रखा हुआ है और उसकी फोकल लेंथ है वो कितनी है, माइनस टेन आप लोगों को दे दी थी मैंने, मतलब टेन दे दी थी, आप लोगों ने कैलकुलेशन करके उसको माइनस टेन बताया था यूजिंग द साइन कन्वेंशन। तो मैंने पूछा था कि इसकी इमेज कहां पर बनेगी, तो मैंने तुरंत आपको बताया था कि माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर पर बनने वाली है, और कुछ लोगों ने वहां पर आप लोगों ने सोल्व करके देखा होगा तब भी आप लोगों का माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर आया था। तो आप लोगों को ध्यान में यह रखना चाहिए था उस क्वेश्चन के अंदर में कि भाई मेरे पास में जो ऑब्जेक्ट है ये फोकल लेंथ है और ये मेरे पास में सेंटर ऑफ कर्वेचर है, यानी कि ये जो दूरी है ये मेरे पास में माइनस टू सॉरी यहां पर जो ऑब्जेक्ट रखा हुआ है ये फोकल लेंथ है और फोकल लेंथ आपको टेन सेंटीमीटर दे रखा था, ये डिस्टेंस जो थी, और जो ऑब्जेक्ट रखी गई थी वो ट्वेंटी सेंटीमीटर पर रखी गई थी, यानी कि ट्वाइस ऑफ एफ पर रखी गई थी, और ट्वाइस ऑफ एफ आप लोग को सबको पता है कि वो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है, यानी कि ये जो डिस्टेंस बनने वाली है ट्वेंटी सेंटीमीटर बनने वाली है। तो यहां पर आप लोगों ने ऑब्जेक्ट रखा था तो इसकी जो इमेज बनेगी सेंटर ऑफ कर्वेचर पर जो इमेज बनेगी, ऑब्जेक्ट रखी है तो उसकी इमेज भी कहीं बने, कहां बनेगी, उसकी भी इमेज कहां बनने वाली है, सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ही बनेगी। इसीलिए मैंने वहां पर सीधा आप लोगों को आंसर दे दिया था कि इसका जो इमेज बनने वाला है वो माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर बनने वाला है। यही होता है कि आपको अगर कंसेप्ट पे पकड़ है ना तो आप इजीली उसको टाइम, कम टाइम के अंदर में इजीली उसको सोल्व कर पाते हैं, ठीक है। चलिए हमारी नेक्स्ट पोजीशन की बात करते हैं। फोर्थ पोजीशन आ जाओ भाई, सी और एफ के बीच में रखी गई है, सी और एफ।
ये मेरे पास में सी और एफ के अंदर में इसको हम रख देते हैं, कहां बनेगी? आप, आप दिमाग लगा सकते हैं इसके अंदर में कि भाई सी जब हमने पीछे इंफिनिटी पे था तो फोकस पे बनी, यहां पर ले आए तो थोड़ी इनके बीच में आ गई, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा तो यहां रखा, आगे जाएंगे तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पीछे की डायरेक्शन में बनने वाली है, ठीक है। तो आप लोगों ने ये मान लो सी मान लिया और ये मेरे पास में एफ माना है, तो यहां पर आप लोगों ने इसको ऑब्जेक्ट को रखा। पहली रे क्या करूं मैं, पहली रे आपको डालनी है कि कुछ इस तरह से जाए और फोकस से पास हो जाए। दूसरी रे क्या करनी है आपको, फोकस से पास करवानी है, ये गई और ये क्या हो जाना है, ये पीछे की डायरेक्शन में चली जाएगी, ठीक है। यानी कि यहां पर क्या करना है, इसको मीट करवा दोगे तो ये मेरे पास में इमेज बन गई है, ये मेरे पास में ए है और ये मेरे पास में बी है, then you will get the point A dash. किसका, किसका इमेज बना आप लोगों का, टॉप एंड का बना है। तो आप जल्दी जल्दी बताओ मेरे को इसका कि कहां पर बनी इमेज। तो आप बता सकते हैं कि इमेज जो बनी है वो बियॉन्ड बिहाइंड सी बनी है भाई। दूसरा पॉइंट इसके अंदर में जल्दी से, सेम, सेम साइज की बनेगी या मैग्नीफाइड बनेगी? बिल्कुल आप देख पा रहे होंगे कि v by you का जो हमारे पास में फॉर्मूला है, यू मेरे पास में छोटा हो गया और v मेरे पास में बड़ा हो गया, तो आप कह सकते हैं कि मेरे पास में ये मैग्नीफाइड बनेगी, मैग्नीफाइड बनने वाली है। और तीसरा जो केस मेरे पास में आता है कि रियल बनी या इन्वर्टेड, बिल्कुल रियल बनी या फिर मेरे पास में वर्चुअल बनी, क्योंकि एक्चुअल मीट हो रही है आफ्टर रिफ्लेक्शन, तो आप कह सकते हैं मेरे पास में ये रियल इमेज बनी है। फोर्थ मेरे पास में इसके अंदर में क्या बताना आपको, इरेक्ट बनी या फिर इन्वर्टेड बनी है। टॉप एंड था वो बॉटम साइड में आ गया, तो आप बोलेंगे कि भाई मेरे पास में ये क्या बन गई है, इन्वर्टेड इमेज बन गई है, ठीक है। यहां तक सबको क्लियर है। चलिए अब मैं बात करता हूं कि मेरे जो ऑब्जेक्ट है वो कहां पर आ गई है, फोकस पर आ गई है भाई, फोकस पर आ गई है। तो ये यहां पर मैंने इसको रिप्रेजेंट कर दिया है, मेरे पास फोकस पे ऑब्जेक्ट को मैंने रख दिया है, तो यहां पर मैंने इसका ऑब्जेक्ट रखा। पहला रे क्या करूं मैं इसके लिए, पहले पॉइंट के लिए, पहले पॉइंट आप लोगों को एक पैरेलल डालना है प्रिंसिपल एक्सिस के, थोड़ा सा बड़ा कर लो इसको, यहां पर डालेंगे और कहां से पास हो जानी है ये, ये आफ्टर रिफ्लेक्शन फोकस से पास होगी। लो भाई फोकस से पास करवा दिए। दूसरा मेरे पास में पॉइंट क्या करना है, दूसरा मेरे को ये करना होता है कि रे जो है वो पैरेलल टू, अगर फोकस है, ये तो हमारे पास में जब पैरेलल गई तो फोकस से हमारे पास में पास हो गई है। दूसरे पॉइंट में मैंने बताया था कि आपको ट्राई करनी होती है कि पैर जो हमारे फोकस से पास करवा दो, तो क्या मैं यहां पर जो ऑब्जेक्ट रखी हुई है फोकस से पास करवा के लाइन पीछे ला सकता हूं? यहां पर पॉसिबल नहीं है। तो ती-, तीसरे रूल पर जाओ। तीसरा रूल क्या कहता है कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से आप पास करवा दो। क्या मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर से यहां से पास करवा सकता हूं? करवा सकते हैं, लेकिन मैं उसको यूज नहीं करूंगा उसके अंदर, क्योंकि मैं चौथा मेरे पास में रूल है वो ईजी पड़ता है। यहां पर आप सेंटर ऑफ कर्वेचर से डालोगे तो ये ऐसे जाएगी, फिर वापसी डायरेक्शन में जाएगी, तो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। आप फोर्थ रूल का यहां पर यूज करो, जो ये क्या कहता है कि आपने किसी एंगल पर इंसिडेंट करवाई तो वो उतने ही एंगल पर क्या हो जानी है, रिफ्लेक्ट बैक हो जानी है। ये ऐसे नीचे आ गई, ठीक है। तो ये मेरे पास में क्या आ गई है, ये दोनों रेज जो है ये कहां पर जाकर मीट करने वाली है, पीछे की डायरेक्शन में। तो आप देखोगे तो ये हमेशा पैरेलल जाएंगी, यानी कि पीछे तो कभी ये मीट कर नहीं सकती है।
अब इस डायरेक्शन में जाओगे तो इमेज जो हमारी बनने वाली है ना वो कहां बनेगी, एट इंफिनिटी। इंफिनिटी पे जाके कहीं ये मीट कर सकती है, हमें पता नहीं कि वो करेंगी या नहीं करेंगी, उससे हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आप ये बोल सकते हैं कि वो किसी इंफिनिटी पोजीशन पर जाकर मीट करेंगी। चलिए अब इसके जो पॉइंट्स हैं उनको डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। इमेज कहां पर बनी है ये, तो इमेज आप लोगों ने बोला, बोला कि भाई ये इंफिनिटी पे बनी है। दूसरी चीज मेरे को ये बताओ, क्या इमेज मैग्नीफाइड बनेगी या क्या बनेगी? तो आप बिल्कुल बता सकते हैं कि जो मेरे पास में इमेज बनने वाली, यानी कि जो फॉर्मूला था मेरे पास में m is equal to v by u का, तो ये मेरे पास में इंफिनिटी हो गया है और इमेज ये पोजीशन है मेरे पास में f है, तो इंफिनिटी बाई f, तो ये मेरे पास में क्या बनने वाला है, इंफिनिटी बनने वाला है। यानी कि आप बोल सकते हैं कि जो मेरे पास में इमेज बन की जो फॉर्मेशन होने वाले that is highly magnified. तो आप इसको डायरेक्टली लिख सकते हैं कि ये मेरे पास में बनेगी हाईली मैग्नीफाइड बनने वाली है भाई, ठीक है। तीसरा पॉइंट हम बात करें कि रियल बनेगी या वर्चुअल बनेगी, तो आप देख पा रहे हैं कि ये हमारे पास में रियल रे जा रही है, यानी कि आफ्टर रिफ्लेक्शन जो रे जा रही है वो इंफिनिटी पे मीट करेंगे किसी ना किसी पॉइंट के ऊपर में। तो आप बोल सकते हैं कि ये रियल में मीट कर रही है, तो these are real images. और लास्ट मेरे पास में क्या बनता है इसका, लास्ट मुझे ये बताना पड़ेगा कि ये मेरे पास में इन्वर्टेड बनेगी या इरेक्ट बनेगी। तो आप देख लो यहां पर कि टॉप एंड ऊपर था और जब यहां नीचे जाओगे तो टॉप एंड नीचे की साइड में आ जाएगा, यानी कि इन्वर्टेड हो जाना है। तो आप बोल सकते हैं कि मेरे पास में जो फोर्थ केस बनने वाला है that is inverted. तो भाई ये पांच केस है, जल्दी से इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग, ठीक है। I hope आप लोगों ने ले लिया होगा स्क्रीनशॉट। अब मैं बात करता हूं सिक्स्थ केस को लेकर। सिक्स्थ केस बहुत इंपॉर्टेंट है, उससे हमें एक चीज और जानने को मिलेगी कि मैं बार बार आप लोगों को बोल रहा था ना कि हमारी जो फाइनल पोजीशन है वो इमेज की जो पोजीशन है वो पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है in the case of concave, ठीक है। तो उसी केस को मैं यहां पर डिफाइन करता हूं। अब इसकी जरूरत नहीं है मेरे को, यहां से मैं इसको रफ कर देता हूं भाई। चलिए लास्ट केस है सिक्स्थ केस, उसके अंदर में क्या होगा, उसके अंदर में आप देखेंगे कि मेरे पास में जो ऑब्जेक्ट है वो यहां पर, ये मेरे पास में फोकस है, ये मेरे पास में सेंटर ऑफ कर्वेचर है और ऑब्जेक्ट जो है वो मैंने यहां कहीं रख दिया, किसके बीच में, पोल एंड फोकस के बीच में यहां पे रख दिया भाई, ठीक है। तो पहली रे मेरे पास में क्या करनी पड़ेगी, यहां पर मेरे पास में इसके ऊपर में पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आप लोग को इंसिडेंट करवानी है। तो पहली रे आप लोगों ने प्रिंसिपल टू एक्सिस करवाई तो ये मेरे पास में गई और दूसरा ये यहां से वापसी आ गई है, ठीक है। दूसरा मेरे को क्या करना पड़ेगा, क्या मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर का यूज करके निकाल सकता हूं रेज को? निकाल सकते हैं, लेकिन थोड़ी कॉम्प्लेक्स पड़ जाएगी। तो आप कोशिश करोगे सेंटर ऑफ कर्वेचर से रे को निकालना आप अवॉइड करो। दूसरे तीसरे रूल पे आ जाओ, क्या मैं फोकस से ऐसे यहां पर रे इंसिडेंट करवाऊंगा तो ये तो भाई इंफिनिटी को इसको ग्लास नहीं मिलने वाला है भाई, कहीं मिरर मिलेगा? अगर मैं यहां से इसको इन फोकस से पास करवाऊं तो फोकस से पास करवाने का मतलब आगे कहीं मिरर होना चाहिए, यहां पे तो कोई मिरर नहीं मिलेगा, तो मैं इस रूल को भी यहां पर यूज नहीं करूंगा। तीसरा मैं क्या कर सकता हूं, तीसरा मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर ये रे किसी पॉइंट पर इंसिडेंट होगी तो ये कहीं ना कहीं जाकर हमारे पास में जो एंगल थीटा है और ये मेरे पास में एंगल थीटा पर ही क्या हो जानी है, रिफ्लेक्ट हो जानी है, ठीक है। अब आप इसको देखोगे तो ये रे जो है ये जैसे जैसे आप इंफिनिटी की तरफ में जाओगे तो मेरे पास में यहां से तो कम गैप है, लेकिन जैसे जैसे दूर जाएंगे तो इसके अंदर में ये बिल्कुल हमारे पास में इनफाइनाइटली चेंज होती चली जाएंगे, दोनों के बीच में गैप बढ़ता चला जाएगा। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि रियल में जाके तो कभी मीट करने वाली है नहीं भाई, रियल में तो कभी मीट नहीं करेंगे। इसके अंदर में, इसके अंदर में ये पैरेलल जा रही है, थोड़ी सी यहाँ पे आप लोग को पास दिख रही होंगी, मतलब, अ, ऐसा दिख रहा होगा कि थोड़ी एक्सपेंड हो रही है, थोड़ा सा हमारा इसके अंदर में जब हम कंस्ट्रक्शन कर रहे थे तो वहां पर थोड़ी सी इसकी चेंज हो गया। तो आप याद रखना कि ये पैरेलल जाएंगे आपस में ना। इसके अंदर में क्या होगा, ये पैरेलल आ रही है इनिशियली, फिर क्या होंगी ये इनके बीच में गैप बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, इंफिनिटी तक चले जाओ, आपको कभी भी ये मिलती हुई नहीं दिखाई देंगी। तो अब क्या करें भाई इसको लेके, तो अब हमें यह करना होता है, जैसे हमने प्लेन मिरर के अंदर में बात करी थी कि भाई जो भी आपको करना है इन रेज को पीछे की तरफ में एक्सटेंड करवा दो आप लोग, ताकि आप लोग को एक वर्चुअल इमेज बन जाए। कहीं ना कहीं आप लोग को इमेज चाहिए, तो इमेज के लिए हम क्या करेंगे, इन दोनों पॉइंट्स को यहां से लेंगे इसको और यहां से लेंगे इसको, तो आप देखेंगे कि किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर में भाई मैं यहां पर मीट करवा देता हूं, वरना बोर्ड से ये बाहर चले जाएंगे। थोड़ा सा इनको पास कर लेते हैं, यहां पर इसको कर दिया, ये मेरे पास में हो गया। कहीं सेम साइज तो नहीं बन रहा इसका, चलो कोई इशू नहीं, चलो भाई यहाँ पे चले जाओ, चलो ठीक है भाई। यहाँ पर मेरे पास में इमेज बन गई है, ये, ये मेरे पास में इमेज बन गई, हालांकि बहुत हाईली मैग्नीफाइड बनेगा, लेकिन मैं ज्यादा बना दूंगा तो ये बोर्ड से बाहर चली जाएगी। यानी कि आप लोगों को कंसेप्ट समझने वाली चीज ये थी कि जो मेरे पास में रेज आएंगी लास्ट केस के अंदर में, जब फोकस और मेरे पास में पोल के अंदर में बीच में मैंने ऑब्जेक्ट को रख दिया है, तो जो रेज जो बनने वाली है, आप इसकी जो पोजीशन मेरे को बताते चलो भाई कि जो इमेज बनेगी वो कहां बनेगी, वो बनेगी बिहाइंड मिरर, बिहाइंड मिरर। और जब भी हमारे पास में बिहाइंड मिरर बनती है तो इमेज का जो रूप होता है वो क्या होगा हमारे पास में, देख रहे होंगे आप लोग कि मेरे पास में हाईली मैग्नीफाइड है, ये हाईली मैग्नीफाइड है, मैग्नीफाइड हो गई है। तीसरा आप मेरे को बताओ क्या देखते हैं हम उसके अंदर में, रियल बनेगी या मेरे पास में इन्वर्टेड वर्चुअल बनेगी। तो आप देख पा रहे हैं कि जो आफ्टर रिफ्लेक्शन हमने रेज को क्या किया है, पीछे की डायरेक्शन में एक्सटेंड किया है, और जब भी हम एक्सटेंडेड का जब हमारे पास में वर्जन आता है तो हम बोलते हैं कि वहां पर मेरे पास में एक वर्चुअल इमेज बनी है, ठीक है। यही एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसके अंदर में आपको वर्चुअल इमेज बनती है in the case of concave mirror. चलिए लास्ट हम बात करते हैं इसके कि रियल बने, सॉरी इन्वर्टेड बनेगी या इरेक्ट बनेगी। तो आप देख पा रहे हैं कि जो टॉप एंड था इसका वो अभी भी टॉप एंड है इसका, जो बॉटम एंड है वही हमारा बॉटम एंड है, यानी कि जो हमारा प्रिंसिपल एक्सिस था उसी के अबव ही है। तो आप यहां बोल सकते हैं कि मेरे पास में जो इमेज बनने वाली है that will be erect, इसके अंदर में इरेक्ट इमेज मेरे पास में बन जाएगी। अच्छा, अब मेरे से कोई ये पूछ ले कि भाई मेरे को ये बताओ कि इनकी पोजीशंस के बारे में बात कर लेते हैं। थोड़ा सा साइन कन्वेंशन को लेके जो मैं बात कर रहा था ना कि नेगेटिव का केस आएगा, उसको लेके बात कर लेते हैं। तो यू बताओ मेरे को, यू कहां पर रखा हुआ है, आपको यहां से निकालनी होती है। साइन कन्वेंशन क्या कहता है कि जो इंसिडेंट रे हुई है अगर उसकी डायरेक्शन में आप लोग कैलकुलेशन कर रहे हैं तो पॉजिटिव आएगी, और उसके अपोजिट डायरेक्शन में कर रहे हैं then the calculation will be negative. तो आपको इमेज की पोजीशन निकालनी है, यानी कि सॉरी ऑब्जेक्ट की पोजीशन निकालनी है ये, तो आपको इसके अपोजिट चलना पड़ेगा क्योंकि इंसिडेंट रे तो इस डायरेक्शन में जा रही है। Then the U will be negative, U will be negative. और फोकल लेंथ मेरे पास में जो आएगी वो मेरे पास में क्या आ रही है, उसके लिए भी आपको वापसी आना पड़ेगा, यानी कि जो रे इस डायरेक्शन में जा रही है आपको इसके अपोजिट जाना पड़ेगा, then it will be negative. अब इमेज की पोजीशन बताओ मेरे को, इमेज के लिए क्या यूज करना चाहिए मेरे को। तो इमेज को जो मैं कैलकुलेट करूंगा तो आप यहीं से पोल से करेंगे और पोल से आपको इस डायरेक्शन में जाना पड़ेगा। अब ये बताओ भाई मेरे कि ये रे ऑफ डायरेक्शन है इंसिडेंट रे की और इसी डायरेक्शन में आप कैलकुलेशन कर रहे हैं, then what will be the value of V. ठीक है, तो यहां पर जो वी आने वाला है that will be positive. I hope आप, आप लोगों को साइन कन्वेंशन को लेके यहां पर दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि किसको हमें पॉजिटिव लेना है और किसको हमें नेगेटिव लेना है। ठीक है, यानी कि आपने रे इस डायरेक्शन में इंसिडेंट करी है और ये जो कैलकुलेशन करने के लिए जाना है आपको इसी डायरेक्शन में जाना है, तो यही जो डायरेक्शन आप लोग को यूज करनी है वही हमारे पास में क्या कहलाएगी, उसकी फाइनल इमेज पोजीशन कहलाएगी and that will be positive. तो इस पूरे का सारांश हमारे पास में क्या निकलता है, जितना भी मैंने आप लोग को यहां पर बोर्ड पे पढ़ाया है, इस पूरे का सारांश क्या निकलता है, इस पूरे का सारांश एक ही निकलता है कि मेरे पास में जो फोकल लेंथ होती है, फोकल लेंथ होती है किसी भी कॉन्केव मिरर की, इट ऑलवेज रिमेन नेगेटिव। पहला पॉइंट ये। दूसरा पॉइंट यहां पर जो आप लोग को लेके चलना है, पहला पॉइंट अगर मैं यहां पर इसको भाई थोड़ा सा यहां पर रफ करने की कोशिश कर लेता हूं, यहां पे थोड़ा सा रफ कर लेते हैं इसको। तो कंक्लूजन बता रहा हूं, ये आप लोग को न्यूमेरिकल के अंदर में डायरेक्टली यूज करने हैं, हमेशा आप लोग को इमेज की फॉर्मेशन नहीं करनी है, कैसे हमारे पास में कॉनकेव कॉन्वेक्स रखना है, ये स्टैंडर्ड पॉइंट आप लोग को बता रहा हूं। तो ये आप लोग हमेशा अपने न्यूमेरिकल के अंदर में लगाएंगे तो इजीली आप लोग टाइम अपना सेव कर पाएंगे कि कॉनकेव मिरर की हमेशा और हमेशा फोकल लेंथ क्या रहेगी, नेगेटिव रहेगी। चाहे कोई सा भी केस, आपने छह केस पढ़े हैं, सभी के अंदर में हमारा जो फोकल था वो इसी डायरेक्शन में, ये भी इस डायरेक्शन में, ये भी इस डायरेक्शन में। चाहे मिरर को मैं यहां पर ऐसे रखा हुआ है तो मैं इसको ऐसे करके भी चेक करूंगा ना, तो भी मेरे पास में फोकल लेंथ इसी डायरेक्शन में आएगी। यानी कि ऑब्जेक्ट को मैं इंसिडेंट करवाऊंगा, ऑब्जेक्ट यहां रखूंगा, रे इंसिडेंट होगी, तो कैलकुलेशन करने के लिए मुझे हमेशा इसके अपोजिट ही जाना पड़ेगा। तो फोकल लेंथ जो मेरे पास में आएगी, पहला पॉइंट की पॉइंट है ये नेगेटिव होगी। दूसरा की पॉइंट, इसका जो ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो आप देख रहे हैं कि ऑब्जेक्ट हर केस में मिरर के सामने रखा गया भाई, यानी कि मिरर के सामने रखा गया है, तो हमेशा आपको इमेज की जो ऑब्जेक्ट है उसकी जो भी लोकेशन करने के लिए, जो भी फाइंड आउट करने के लिए पोल से हमेशा उसके आगे की डायरेक्शन में जाना पड़ रहा है, यानी कि जो इंसिडेंट रे रह रही है उसी के अपोजिट डायरेक्शन में आपको चलना पड़ रहा है। तो ऐसे केसेस के अंदर में आप बोल सकते हैं कि इसकी कि ऑब्जेक्ट की जो पोजीशन होगी इट ऑलवेज रिमेन नेगेटिव. हमेशा आप लोगों को न्यूमेरिकल के अंदर में फोकल लेंथ कुछ भी दे रखी हो मिरर की, कुछ भी हमारे पास में ऑब्जेक्ट की पोजीशन दे रखी हो तो सबसे पहला साइन कन्वेंशन आपको ये यूज कर लेना है कि फोकल लेंथ आपको नेगेटिव कर लेनी है और पोजीशन जो उसकी वो नेगेटिव आप लोगों को रख लेनी है इमेज ऑब्जेक्ट की लेके। फिर तीसरा हमारे पास में जो फॉर्मूला है, अगर वी आप लोगों को निकालने के लिए पूछ रहा है तो डायरेक्टली आप लोगों को मैंने शॉर्टकट बताया U F divided by U minus half, इसके अंदर में आप लोग वैल्यू पुट करेंगे जो भी आपके पास में आई है, मान लो माइनस टेन है, माइनस ट्वेंटी है, जो भी आप यहाँ पे साइन कन्वेंशन के साथ में रखो, you will get your final answer. ठीक है, तो आप लोगों को समझ आई कॉनकेव मिरर को लेके। किसी को कोई डाउट है भाई इसके अंदर में? अगर डाउट है तो कॉन्वेक्स मिरर के लिए क्या आप लोग कर सकते हैं? अगर डाउट है तो अब जो मैं आगे चीज बात करना चाह रहा हूं, क्या आप कॉन्वेक्स मिरर के अंदर में अपने जो कंसेप्ट्स हैं उनको लगा के उसको सोल्व करेंगे? अगर वो सोल्व कर लेंगे ना तो आपके जो डाउट्स हैं ना वो क्लियर होते चले जाएंगे चीजों को लेके। चलिए, अगर नहीं कर सकते मैं थोड़ा सा यहां पर उसको आप लोगों को बता देता हूं कि कैसे आप लोगों को कॉन्वेक्स मिरर के अंदर में भी सेम चीजें पढ़ने को मिलेंगी। फिर मैं चलूंगा, ये भाई टॉपिक ना आज कंप्लीट हो जाएगा जितना भी हमारे पास में मिरर को लेके है, कॉनकेव मिरर, कॉन्वेक्स मिरर, इसके फॉर्मूला को लेकर जो भी हमारे पास में कॉनकेव, क्योंकि सारी जो हमारा कंसेप्ट है ना वो टिका हुआ था साइन कन्वेंशन को लेके। अगर आप लोगों को साइन कन्वेंशन अच्छे से आता है ना तो आप इजीली सारे क्वेश्चंस को इजीली सोल्व कर लोगे भाई। चलो भाई देखो, यहां पर साइन कन्वेंशन की जब मैं बात कर रहा था तो मैं अब यूज करता हूं कॉन्वेक्स मिरर को लेके। ये पूरी कहानी किसको थी? ये पूरी कहानी थी मेरी कॉनकेव मिरर को लेके। ये लास्ट टॉपिक इसके अंदर में आता है कॉन्वेक्स मिरर का। सब कुछ सेम रहेगा, मिरर फॉर्मूला फॉर्मूला भी सेम रहेगा, मैग्निफिकेशन फॉर्मूला भी सेम रहेगा, लेकिन साइन कन्वेंशन जो वो साइन कन्वेंशन थोड़े से बदल जाते हैं इसके अंदर में। कंसेप्ट वही रहेगा कि आपको जो जरूरी है, जो आपकी काम की रेडिएशन है, जो भी आपने काम की रेज डाली है उसकी डायरेक्शन में कैलकुलेशन लोगे तो पॉजिटिव रहने वाली है, उसके अपोजिट डायरेक्शन में लोगे तो आप लोगों को नेगेटिव मिलने वाली है। चलो कोई दिक्कत नहीं, मेरे पास में कॉन्वेक्स मिरर है भाई, ये ये मेरे पास में कॉन्वेक्स मिरर है। चलो भाई बहुत अच्छे, बहुत खूब आप लोगों ने इसको कॉन्वेक्स मिरर साबित कर दिया है। उसके लिए अगर नहीं किया है तो भाई इसको मेरे को कोटिंग बता दो थोड़ी सी कि कोटिंग मुझे कहां करनी पड़ेगी, ठीक है ना। अगर कर दिया है तो बहुत अच्छी बात है। ये मेरे पास में भाई कॉन्वेक्स मिरर आ गया। चलिए अब मैं इसका जो सेंटर, अगर मैं बात करूं इसकी, तो ये कहीं इस स्फेरिकल बॉल से कट के तो नहीं बना है भाई। इस स्फेरिकल बॉल को जब हम काटे थे तो इसकी डायरेक्शन जो इस साइड में मैंने यूज किया था तो वहीं से तो कट के बनाइए, तो इसका कहीं ना कहीं सेंटर ऑफ कर्वेचर यहां पर रहा होगा। ये मेरे पास में सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया। अब समझ में आने लगा कि जो मैंने शुरू में बताए थे आप लोगों को पॉइंट्स कि ये डेफिनेशंस आपको बार बार यूज आने पड़ेंगी, बार बार मैं इनको चार जो कंसेप्ट पढ़ाऊंगा सभी के अंदर मैं ये सेम चीजें यूज करूंगा, तब समझ आए क्या सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है। पोल बताओ जल्दी से। पोल एक वो पॉइंट होता है जो कि मेरे पास में कन्वीनियंट होता है, जहां से मैं अपनी कैलकुलेशंस को ईजी कर सकता हूं। चलिए बहुत अच्छी बात भाई, आप लोगों ने पोल रिफाइन कर लिया और ये आप लोगों ने लाइन मिला दी, this is known as principal axis, और ये प्रिंसिपल एक्सिस आप बाहर भी इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, सेम आप लोग इसको रिप्रेजेंट करेंगे and you will get the principal axis which is passing from pole and centre of the curvature. बहुत अच्छे।
अब आप लोग बात करें इसके फोकस की बात करें तो फोकस यहां कहीं रहने वाला है भाई, हम उसके बारे में अभी देखेंगे कि कहां पर रहेगा, लेकिन रिलेशन यहां पर भी वही रहेंगी। क्या रहेगी कि जो मेरे पास में रेडियस होगा, रेडियस कौन सी डिस्टेंस होगी, पोल से मुझे ये कैलकुलेट करना है दिस डिस्टेंस, तो ये जो डिस्टेंस आप लोग के पास में बनने वाली है ये मेरे पास में आर होगी, और ये जो डिस्टेंस होती है ना, ये, ये जो डिस्टेंस होने वाली है दिस इज जो फोकल लेंथ तक की है, this is known as focal length, और आप इसको रिप्रेजेंट करेंगे एफ से। अब इसके अंदर में केवल और केवल दो केसेस बनते हैं भाई। पहला केस क्या बनेगा इसके अंदर में, अब इमेज फॉर्मेशन के ऊपर में काम कर लेते हैं हम कि कहां कहां पर मुझे इमेज फॉर्मेशन करनी है। पहला जो केस बनेगा मेरे पास में कि रे जो है वो इंफिनिटी से आ रही है, इंफिनिटी से कहीं मेरे पास में यहां रे इंसिडेंट हो रही है। दूसरी रे की मैं बात करूं तो वो कहीं आपने इसके मिरर के आसपास में रख दिया है, जो इसका जो कर्वेचर है जो आपको दिख रहा है, इसका अपर्चर दिख रहा है, उसके आसपास में आपने कहीं रख दिया, यानी कि यहां कहीं रख दिया भाई। तो इसकी इमेज फॉर्मेशन केवल दो ही यहां पर आप लोगों को यहां पर इसकी स्टडी करनी है। चलिए बात करते हैं इन चीजों को लेके, बाकी सारी चीज इसके अंदर में सेम रहेंगी भाई। क्या फॉर्मूला था मेरे पास में, मिरर फॉर्मूला, मिरर फॉर्मूला था one by F is equal to one by V plus में वन बाई यू, ये भी सेम रहेगा इसके लिए with sign convention. Sign convention के बारे में अभी देख लेते हैं इसको। फिर दूसरा मैंने क्या दिया था, मैग्निफिकेशन का formula, that is H I divided by H naught equal to minus V by U, बिल्कुल एज इट इज रहेगा और सारी वैल्यू आपको विद साइन कन्वेंशन इसके अंदर में रखनी है। तीसरा जो मेरे पास में फॉर्मूला बन रहा था that is V, V is equal to U F divided by U minus F, तो ये भी मेरे पास में सेम रहने वाला है, यानी कि ये तीनों फॉर्मूले जो है मेरे पास में यहां पर सेम रहने वाले। चलिए अब इसकी इमेज फॉर्मेशन को लेकर हम बात कर लेते हैं, कैसे कैसे हमें इसको देखना पड़ेगा। पहली बात, पहला जो केस है कि ये मेरे पास में एक कॉन्वेक्स मिरर है, ये मेरे पास में इसका प्रिंसिपल एक्सिस है, तो यहां से कोई रे इंफिनिटी से आती है, इंफिनिटी से आती है तो इसका जो मेरे पास में सेंटर है वो यहां पर है भाई, तो यहां पर ये रे आकर इंसिडेंट हुई। ध्यान से समझ लेना इस पॉइंट को, क्योंकि यही सेम कंसेप्ट मैं जब लेंस पढ़ाऊंगा तो वहां पर मैं यूज करने वाला हूं कि जब आप लोग मिरर इस साइड में रखा हुआ यानी कि मिरर इस तरह से बना हुआ, तो अब इसका नॉर्मल डाल के हमें कैसे इसको सोल्व करना है। याद रखो कि भाई जब मैंने पहला जब लेक्चर लिया था तो एक स्फेरिकल बॉल ही आप लोगों को दी थी ऐसी, तो वहां से मैंने पूछा था कि एक रे जो है 120 डिग्री डेविएट हो गई अपने एक्चुअल पाथ से, तो मेरे को बताओ कि एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होगा। तो आपने एक चीज वहां पर बहुत खूबसूरत तरीके से सीखी थी कि इसका जो इस पॉइंट का हम नॉर्मल निकालने में हो गए ना, अगर इसका हम नॉर्मल निकाल लिए जाएं तो हम इजीली बता सकते हैं कि मेरा इंसिडेंट एंगल और रिफ्लेक्टेड एंगल क्या होगा, या फिर रे जो रिफ्लेक्ट होके जाएगी वो कहां जाएगी। तो आपने समझा था कि भाई इस पॉइंट से अगर मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर को मिला दूं, ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर को मिला दूं, ये डॉट मैंने इसलिए दिखाया क्योंकि मिरर के पीछे है, वर्चुअली हम ये चीजें कर रहे हैं उसके अंदर में। तो ये जो मेरे पास में बनने वाला है ये इसका क्या बनने वाला है, ये इसका नॉर्मल बनने वाला है। तो रे जो रिफ्लेक्ट बैक होके जाएगी वो रे आप ये अगर एंगल थीटा पे आई है तो वो यहां से रिफ्लेक्ट बैक होके इसी डायरेक्शन में जाने वाली है।
तो ये मेरे पास में एंगल कितना बनने वाला है, ये भी थीटा बनने वाला है। ये यहाँ क्यों गई, बोर्ड के इसी साइड में बाहर क्यों नहीं आई भाई, अंदर क्यों नहीं गई? दूसरा लॉ ये स्पेसिफाई करता है ना कि जो हमारे पास में नॉर्मल होता है, इंसिडेंट रे होती है और रिफ्लेक्टेड रे होती है, वो तीनों एक ही प्लेन के अंदर में होती है, इसीलिए मैंने उसको वहां पर रिप्रेजेंट करवाया। अब देखो क्या इस रे से मुझे कुछ मिल रहा है, नहीं मिल रहा है। उसी तरह से मैं नीचे से एक रे डालूंगा और रे डालूंगा तो ये भी कुछ इस डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट कर जाएगी, ठीक है। नॉर्मल आप लोगों को पता है कि भाई इसका नॉर्मल ऐसे आने वाला है, ये आप लोगों ने यहाँ पर डिफाइन कर दिया। दो रेज हमने यहाँ पर यूज कर लिया। अब ये रे एक्चुअल में तो मीट कर नहीं रही है, अब क्या करते हैं, इनको जो रिफ्लेक्ट रे होकर गई है ना, क्योंकि इमेज तो हमेशा रिफ्लेक्टेड रेज के थ्रू बनती है, तो जो रिफ्लेक्ट रे गई है इनको आप पीछे की डायरेक्शन में मूव करवा दो। आप लोगों ने देखा कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पर ये मीट कर गई है, और जहां पर हमने कहा था कि रेज जो है पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आती हैं और जिस भी पॉइंट पर वो मीट करती हैं या तो रियल में या फिर आफ्टर एक्सटेंडेड यानी कि वर्चुअली, तो वही हमारे पास में क्या कहलाता है, उसका एक फोकस कहलाता है, ठीक है। तो आप बोल सकते हैं कि ये जो पॉइंट हमने डिफाइन किया इसके अंदर में, this is known as focus. तो फोकस आप लोगों को डिफाइन हो गया। तो आप इसके अब पोजीशंस फाइंड आउट करने की कोशिश करो। पोजीशन फाइंड करेंगे तो यहां पर आप लोग बोलेंगे इसके अंदर में पहला पॉइंट, इमेज कहां बनी भाई, इमेज बनी है बिहाइंड जो हमारे पास में pole and centre of curvature के, यानी कि बिहाइंड द मिरर बनी है और वर्चुअली बनी है ये चीजें। दूसरा आप बोलेंगे कि इमेज जो मेरे पास में वो डिमिनिश्ड बनी है, हाईली मैग्नीफाइड बनी है, तो आप यहां पर कहेंगे कि भाई मेरे पास में जो इमेज बनी है वो मेरे पास में डिमिनिश्ड बनी है। तीसरे की मैं बात करूं, क्या वो रियल में बनी है या वर्चुअल बनी है, ठीक है। तो यहां पर जो रेस थी आपने उनको रियल में तो मीट नहीं करवाया, रिफ्लेक्टेड रे थी वो तो इस गिलास को तोड़ के अंदर तो आ नहीं सकती ना, तो आपने क्या किया उनको वर्चुअली पीछे की साइड में मीट करवा दिया, तो आप कहेंगे कि ये मेरे पास में एक वर्चुअल इमेज बनी है भाई, ठीक है। और फोर्थ पॉइंट मेरे पास में क्या होता है, इन्वर्टेड बनी है या फिर मेरे पास में इरेक्ट बनी है, तो इसका हम यहां पर कुछ भी बता नहीं सकते क्योंकि ये पॉइंट इमेज बनी है, तो इसके बारे में हम कोई जानकारी यहां पर नहीं देंगे, ठीक है। अगर आप और कंसेप्ट इसके अंदर में यूज करेंगे तो हमारे पास में जब आगे चलेंगे तो इसके अंदर में रियल इमेज हमारे पास में बनने वाली है, ठीक है, सॉरी इरेक्ट इमेज हमारे पास में बनने वाली। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं दूसरी पोजीशन को लेके। दूसरी पोजीशन मेरे पास में क्या थी, दूसरी पोजीशन के अंदर में यहाँ पे भाई एक बार इसका थोड़ा सा यहां पे कर देते हैं, चलो ये प्लेन मिरर ना, ये मेरे पास में हो गया कॉन्वेक्स मिरर हो गया, ये मेरे पास में हो गया भाई इसका प्रिंसिपल एक्सिस हो गया जो कि पोल से और सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रहा है, और ऑब्जेक्ट जो रखी है वो मैंने यहां पर रखी है। पहला पॉइंट क्या बोलता है, पहला पॉइंट हमें ये बोल रहा है कि आपको रे ऐसे फाइंड ऐसे करनी है कि वो उसके पैरेलल जाएं, और पैरेलल जाएंगी तो वो क्या होंगी, उसके ऊपर में इंसिडेंट हो जाएंगी। ये मेरे पास में पैरेलल आई और ये जब इंसिडेंट होंगी तो क्या हो जाएंगी, ये पास थ्रू द फोकस, लेकिन फोकस से तो पास हो नहीं सकती क्योंकि हम ऑलरेडी इस केस के अंदर में पढ़ चुके हैं, फोकस से पास होगी लेकिन वो क्या होने वाली है, वर्चुअली पास होगी, लेकिन इनिशियली वो क्या होने वाली है, यहां पर अगर इसका नॉर्मल जाएगा, ये इसका नॉर्मल हो गया भाई, तो ये यहां कहीं निकल जाएगी इसके अंदर में, यानी कि angle of incidence equal to angle of reflection को फॉलो करते हुए ये पॉइंट तो भाई यहां से आ जाएगा। ये आप लोगों को पॉइंट मिल गया इसके अंदर में, पीछे की साइड के अंदर में, ठीक है। दूसरा मुझे क्या बोलता है कि दूसरे केस के अंदर में आपको जो इमेज बनने वाली है, जो यहां पर इमेज बनेगी, सॉरी जो दूसरी रे लेके चलनी है वो आपको इंसिडेंट करवानी है कहां पर, इसके पोल पर, ठीक है ना। ये ना सेंटर ऑफ कर्वेचर से तो पास करवा नहीं सकता मैं, ना यहां पर फोकस से पास करवा सकता, क्योंकि वो तो वर्चुअल पॉइंट्स हैं। लेकिन मुझे, मैंने कहा था ना कि चार रूल हैं, ये तो मेरे पास में थंब रूल है किसी भी इमेज फॉर्मेशन के लिए। तो यहां पर आप लोगों ने यहां पर इंसिडेंट करवाई रे को, ये इंसिडेंट हो गई है। अब ये रिफ्लेक्ट बैक होगी, यानी कि नॉर्मल, क्योंकि सेंटर ऑफ कर्वेचर से प्रिंसिपल एक्सिस पास हो रहा है तो यही इसका नॉर्मल रहा होगा। तो ये जो एंगल बनेगा मेरे पास में angle between incident ray and normal ray हो गया। तो यहां पे जो रिफ्लेक्शन आने वाला है वो रिफ्लेक्शन इस डायरेक्शन में आ जाएगा, ये मेरे पास में चला गया। तो मेरे को ये बताओ कि दो मेरे पास में रे है, कौन सी, एक तो ये हो गई है रिफ्लेक्टेड रे और ये मेरे पास में दूसरी रिफ्लेक्टेड रे हो गई है। क्या ये कभी रियल में मीट कर सकती हैं? आंसर is no. क्यों? क्योंकि आप यहां खड़े हैं तो पीछे की डायरेक्शन में ऐसे बढ़ती हुई चली जाएंगी। तो करना क्या चाहिए आप लोगों को, आपको पहले तो ये भाई रे जो है, जो ये भाई मैं इसको मिटा दे रहा हूं यहां से, जो आप लोगों ने सेंटर ऑफ कर्वेचर के लिए बनाई थी, अब मैं सीधा ये बात कर रहा हूं फोकस को लेके। ये मेरे पास में रे आ रही है, फोकस पे मीट हो रही है। तो एक तो आपने इस रे को पीछे की तरफ में एक्सटेंड करवा दिया, और दूसरा आपको क्या करना है, जो आपकी दूसरी रिफ्लेक्टेड रे थी इसको आप पीछे की डायरेक्शन में, डायरेक्शन में करवा दो एक्सटेंड। तो यहां पर आप लोगों ने देखा कि ये दोनों रे जो है पीछे की डायरेक्शन में इस पर्टिकुलर पॉइंट पर मीट कर गई हैं। तो आप देखेंगे कि ये जो ऑब्जेक्ट की जो इमेज बनने वाली है वो यहां पर बनेगी। तो ये जो इमेज बनी है this is A dash B dash, और जो ऑब्जेक्ट थी वो आपके पास में ए थी और बी थी। ये समझ आया कि ये कहां से बन गया मेरे पास में ए डैश बी डैश, क्योंकि मुझे ये पता है कि भाई मेरे पास में जो ऑब्जेक्ट की इमेज बननी है तो उसके लिए कम से कम मुझे दो रे चाहिए, और दो रे मुझे कहां से मिली, एक तो मैंने पास करवा दी parallel to the principal axis जो कि रिफ्लेक्ट बैक होकर ऊपर की डायरेक्शन में चलेगी, लेकिन दूसरी रे के लिए मैं यहां पर कंफ्यूज हो गया कि मुझे क्या करना चाहिए। लेकिन मैंने आप लोगों को चार थंब रूल बताए थे, अगर कोई भी दो रूल हमारे पास में फेल हो जाते हैं तो अगले दो रूल को यहां पर यूज कर लो। तो आपने देखा कि दूसरी रे मैंने कहां से पास करवा दी, इसके पोल पर इंसिडेंट करवा दी, और पोल पर इंसिडेंट करवाई तो वो भी मेरे पास में एंगल थीटा बनाकर यहां पर निकल गई है। दोनों रे को पीछे की डायरेक्शन में एक्सटेंड करनी पड़ेगी क्योंकि रियल में कभी मीट कर नहीं सकती हैं, तो पीछे की डायरेक्शन में मीट करोगे तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पर यह आप लोगों ने जो पॉइंट बनाया है this one, ये आप लोगों को यहां पर इमेज बनने वाली है, क्योंकि हमने ए पॉइंट से ये पॉइंट कंसिडरेशन में ली थी दो रेज, तो यहां पर जो इमेज बनेगी वो ए पॉइंट की बनेगी। इसी तरह से सब रेज को मैं यहां पर इंसिडेंट करवाऊंगा तो मुझे इसी के ऊपर में सारे इस लीनियर लाइन के ऊपर में, इस लाइन के ऊपर में मुझे क्या मिलने वाले सारे पॉइंट मिलेंगे, और सभी को मैं जोड़ दूंगा तो मुझे मिलेगा ए डैश बी डैश, यानी कि उसकी एक इमेज यहां पर डेवलप हो जाएगी। ठीक है, चलिए इसकी बात करते हैं हम कि इसकी जो प्रॉपर्टीज होंगी वो क्या क्या आई मेरे पास में। पहला जो प्रॉपर्टी आप लोगों ने यहाँ पे डिफाइन किया कि इमेज की पोजिशन क्या होगी, बिटवीन फोकस एंड पोल भाई। दूसरा मेरे साथ में बताओ इसको कि क्या डिमिनिश्ड होगी या फिर मैग्नीफाइड होगी। यहां पर भाई डिमिनिश होगी, क्योंकि आप लोग देख पा रहे हैं कि ये मेरे पास में इसकी इमेज यहां पर है, ऑब्जेक्ट की ये है, और मेरे पास में इमेज यहां बन रही है, यानी कि आप बोलेंगे कि मेरे पास में डिमिनिश्ड है, यानी कि मैग्नीफाइड नहीं है भाई।
चलिए तीसरा पॉइंट यहां पर क्या बात करनी होती है कि वर्चुअल बनेगी या फिर मेरे पास में रियल बनेगी। तो आप लोग देख पा रहे हैं कि मुझे इसके लिए पीछे की डायरेक्शन में मूव करवाना पड़ा, तो ये मेरे पास में बनने वाली है वर्चुअल इमेज। और फोर्थ पॉइंट, क्या इरेक्ट बनेगी या फिर मेरे पास में इन्वर्टेड बनेगी। तो देख पा रहे हैं आप लोग जो ए पॉइंट था वो अभी भी ए डैश ऊपर की साइड में यानी कि प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर, तो आप कहेंगे कि ये मेरे पास में कैसी बनी है, दिस इज इरेक्ट इमेज। तो भाई ये था आपका पूरा कॉन्वेक्स मिरर को लेके जितना भी कंसेप्ट था, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं। चलिए तो यहां पर हमारी जो स्टडी होती है पूरी कॉन्वेक्स मिरर को यानी कि स्फेरिकल मिरर्स की जितनी भी वो यहां पर खत्म होती है, जो भी इसके कंसेप्चुअल तरीके थे। तो इसके अंदर में आपने सीखने का प्रयास किया है कि क्या मेरे पास में कॉनकेव मिरर होता है, कॉन्वेक्स मिरर क्या होता है, फिर आपने साइन कन्वेंशन के बारे में पढ़ना शुरू किया, फिर आपने मिरर फॉर्मूला के बारे में बात करी, that is one by F equal to one by V plus में वन बाई यू. और इस फॉर्मूला को लगाने की केवल और केवल एक नेसेसरी कंडीशन है कि इसकी जितने भी वैल्यूज हैं वो आपको विद साइन कन्वेंशन यहां पर रखनी पड़ेंगी, अदरवाइज आपका आंसर जो है वो गलत आ जाएगा। फिर हमने बात करी मैग्निफिकेशन को लेके, तो मैग्निफिकेशन का आपने मतलब समझा कि क्या मेरे पास में एम होता है और उसको रिप्रेजेंट करते हैं H I divided by H naught से, यानी कि इमेज की डिवाइडेड बाई ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हाइट से। फिर उसको सीखा हमने माइनस वी बाई यू के से, V minus V divided by U आप लोगों ने सीखा। फिर आप लोगों ने देखा कि भाई अगर मैं लेंस के अंदर में चला जाता हूं तो लेंस के अंदर में जहां पर आप लोगों ने मिरर के अंदर में प्लस के साइन लिखे थे वहां पर आप उसको माइनस कर देंगे, मैग्निफिकेशन के अंदर में प्लस वी बाई यू हो जाएगा और फॉर्मूले के अंदर में one by V minus one by U आप लोग को वहां पर मिल जाएगी। ठीक है, तो ये सारी चीजें आप लोगों ने समझी। फिर हमने देखा कि जो कॉन्केव मिरर आता है उसके अंदर में छह पोजीशंस होती हैं जहां पे हमारी ऑब्जेक्ट रखी होती है, और ऑब्जेक्ट रखी होती है तो उसको यूज करने के लिए मैंने चार थंब रूल आप लोग को दिए। पहला थंब रूल आप लोगों को दिया कि कोई भी रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाती है वो हमारी फोकस से पास हो जाती है। दूसरा थंब रूल मैंने आप लोगों को दिया कि कोई भी रे फोकस से पास होती है तो वो मेरे पास में पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आ जाती है। तीसरा थंब रूल आप लोग को दिया कोई भी सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती है तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से वापस रिटर्न बैक हो जाती है। क्यों होती है उसका रीजन आप लोगों ने समझा, क्योंकि वही उसका नॉर्मल होता है, angle I equal to angle R, जो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन है उनको वहां पर फॉलो करवाना होता है। और लास्ट जो पॉइंट आप लोग को बताया था कि किसी भी पॉइंट पर आप डालेंगे या फिर पी के यानी कि पोल के ऊपर में डालेंगे तो angle of incidence equal to angle of reflection होगा, क्योंकि वहां पर मेरे पास में क्या है वो खुद एक रूप में नॉर्मल बन के चल रहा है। फिर आप लोगों ने कॉन्वेक्स मिरर के बारे में, कॉनकेव मिरर के जो छह पोजीशन थे उनके अलग अलग पॉइंट्स देखे। केवल एक केस के अंदर में हमारी जो फाइनल इमेज थी वो क्या बन रही थी, वो बिहाइंड द मिरर बन रही थी, यानी कि वर्चुअल इमेज बन रही थी। बाकी केसेस में हमारी क्या थी इमेज जो इस डायरेक्शन में बन रही थी, in the front of mirror बन रही थी। फिर हमने कॉन्वेक्स मिरर देखा, कॉन्वेक्स मिरर के आपने सेंटर को देखा और यहाँ पर हमारे पास में फोकल लेंथ के बारे में डिस्कस किया। फिर आपने पोल के बारे में डिस्कस किया, ये मेन जो फॉर्मूला थे उनके बारे में डिस्कस किया, दो यहाँ पर मेन केसेस थे उनके बारे में डिस्कस किया। एक अब इसका कंक्लूजन क्या निकाल सकते हैं कॉन्वेक्स मिरर को लेके, अगर आप लोगों ने दो पॉइंट यहां पर पढ़े हैं तो आप लोगों ने यहां पर देखा होगा कि मेरे पास में जो फाइनल रिजल्ट बनने वाला, जब भी आप लोगों को कॉन्वेक्स मिरर दे दिया जाए तो हमेशा और हमेशा फोकल लेंथ क्या रहने वाली है भाई, फोकल लेंथ मेरे को बताओ क्या रहने वाली है। क्या मैं रे इस डायरेक्शन में इंसिडेंट करवा रहा हूं, इस केस में भी इसी डायरेक्शन में जा रही है और इस केस में भी इस डायरेक्शन में जा रही है, और मुझे पोल की यानी कि इस फोकस की डिस्टेंस जो है वो मुझे मेजर करनी है, फोकल लेंथ मुझे मेजर करनी है, तो पोल से मुझे इस डायरेक्शन में आना है या इस डायरेक्शन में जाना है? तो आपने कहा जी इस डायरेक्शन में जाना है। तो मेरे को ये बता भाई मेरे कि ये इस डायरेक्शन में जा रहा है और इंसिडेंट रे की भी यही डायरेक्शन है, तो फोकल लेंथ जो आने वाली वो हमेशा क्या आएगी, पॉजिटिव आने वाली है, और रेडियस जो इसका वो भी पॉजिटिव आएगा क्योंकि वो भी इसी डायरेक्शन में है। अब ये बताओ कि यू जो होगा वो मेरे लिए क्या रहेगा, क्या यू ने आपको शीशा तोड़ के उस डायरेक्शन में रख दिया, मिरर को तोड़ के उस डायरेक्शन में नहीं रखा, यानी कि हमेशा आप लोग उसकी कैलकुलेशन करेंगे पोल से, और पोल के हमेशा वो कहां रखी रह रही है, इसी डायरेक्शन में रह रही है, यानी कि रे ऑफ इंसिडेंट तो ये है। बहुत से बच्चों ने क्या हुआ था कि स्कूल लाइफ में ये पढ़ लेते हो आप लोग कि भाई ये मेरे पास में इसको कोऑर्डिनेट मान लो भाई, ठीक है, और यहाँ पे इसके इस डायरेक्शन में जाओगे वो सारे नेगेटिव और इस डायरेक्शन में जाओगे पॉजिटिव। ये भाई तब वैलिड है जब आप लोग इस तरह का मिरर यूज कर लेते हो, ठीक है। ये आप लोगों को कौन के मिरर आप लोगों ने यूज कर लिया तब तो ये बिल्कुल बढ़िया है कि आप लोगों ने ये बोल दिया ये नेगेटिव है और ये मेरे पास में पॉजिटिव है। अब एग्जामिनर ने दिमाग लगा दिया और वहां पर आप लोगों को ऐसे दे दिया, ठीक है। आप लोगों ने देखा ये तो पढ़ रखा था कि अरे ये तो भाई साइड में मैं ऐसे मान लेता हूं इस डायरेक्शन में तो सारी पॉजिटिव होती हैं, तो आपने सारी ये पॉजिटिव वैल्यू ले ली और फाइनल रिजल्ट आप लोगों का दोनों ऑप्शन रखे मिलेंगे आपके ऑप्शन के अंदर में, और वहीं पर आप लोगों ने इससे किया तो गड़बड़ होगी और आप लोगों का क्वेश्चन गलत हो गया। तो कॉन्सेप्ट आप लोग को बताया मैंने कि कब पॉजिटिव और कब नेगेटिव लेनी है। आपको हमेशा इंसिडेंट रे को कंसिडरेशन में लेकर चलना होता है, अपनी तरह से वो कोऑर्डिनेट्स मत बना लेना कि एक्स का ऊपर पॉजिटिव होता है ना, राइट में हमारा पॉजिटिव होता है, लेफ्ट में हमारा नेगेटिव होता है, नीचे नेगेटिव वाई का होता है और ऊपर पॉजिटिव वाई का होता है। तो ऐसे अपनी तरफ से दिमाग मत लगा लेना भाई। आप जब ये साइन करोगे ना, जब न्यूमेरिकल लगाओगे ना इन कंसेप्ट को लेके, तो आप समझोगे कि क्या मैं इसको बोलना चाह रहा हूं, कैसे वहां पर यूज करना है इन चीजों को लेकर, ठीक है। तो इसके अंदर में क्या कभी मेरे पास में यू जो है वो मिरर के उस तरफ में मिला नहीं मिला, यानी कि कंक्लूजन निकलता है कि मेरे पास में यू जो आ रहा है वो मेरे पास में नेगेटिव बनेगा। और कॉनकेव जब पढ़ा था तो फोकल लेंथ क्या थी मेरे पास में, वो भी नेगेटिव आ रही थी, और मेरे पास में यू था वो भी मेरे पास में नेगेटिव आ रहा था हमेशा। वो बात अलग है कि उसके अंदर में बहुत सारे केसेज आते हैं हमारे पास में। वर्चुअल ऑब्जेक्ट का भी एक केस आता है, वर्चुअल ऑब्जेक्ट एक वर्चुअल इमेज के रूप में कैसे, वर्चुअल ऑब्जेक्ट के रूप में जो मिरर होता है उसके लिए वर्चुअल ऑब्जेक्ट कैसे बन सकती है, वो सब चीज़ आती है, लेकिन उतनी डेप्थ में नहीं जाना होता है। वो हम जब जेई वगैरह के बच्चों को पढ़ाते हैं उस टाइम पे हम उसका यूज करते हैं, ठीक है। आपके एग्जाम के लिए मोर देन सफिशिएंट है इतना डेटा। तो ये सारे कंसेप्ट देखो, ये जो कंक्लूजन निकाला था मेरा मेन मोटिव था इस कंक्लूजन तक पहुंचना, इस पूरे लेक्चर का जो भी था हमारे पास में, इस पूरे का यही कंक्लूजन था कि मैं ये समझाने में आप लोगों को सक्षम हो जाऊं कि क्या मेरे पास में फोकल लेंथ रहेगी पॉजिटिव और यू रहेगा नेगेटिव। और ये भाई जो आप लोगों ने चश्मा लगा रखा है ना, जो स्पेक्स लगा के बैठे हैं, अब अपना नंबर देखो कि आपका नंबर जो है, बहुत बोलते हैं ना मेरा नेगेटिव में minus, minus zero point two five है, माइनस थ्री पॉइंट फाइव है, तो अब आप खुद सोच लो कि वो माइनस थ्री पॉइंट टू फाइव और ये बोलते हो ना, वो उसकी बेसिकली फोकल लेंथ होती है, पावर के बारे में हम उसको डिस्कस करते हैं। तो नेगेटिव आ रही है तो नेगेटिव से मेरे को बताओ हाँ बिल्कुल, आप जो नेगेटिव वाले देख रहे हैं तो कौन सा मिरर यूज कर रहे हो भाई आप अपने उसके अंदर में, जब लेंस की हम बात करेंगे उसके अंदर में, हाँ लेंस के अंदर में बेसिकली इसका कंसेप्ट आएगा उसके अंदर में, जब मैं लेंस इनके जो चश्मे वगैरह या फिर स्पेक्स वगैरह होते हैं उसके अंदर में बात कर लेता हूँ, तो नेगेटिव की उसी, उसी हम पावर को वहां पर यूज करेंगे उसके अंदर में, लेंस के अंदर में। तो यहाँ पर आप समझ पा रहे हैं कि कॉन्केव मिरर होगा उसके लिए हमारे पास में जो फोकल लेंथ है वो नेगेटिव है, और यहाँ पर जो मेरे पास में वो पॉजिटिव लेकर हमें चलनी होती है, ठीक है। तो नेगेटिव पॉजिटिव जो आप लोग अपने स्पेक्स खरीदते टाइम पे यूज करते हैं ना, तो उसका हम कंसेप्ट यहीं से गुजर के निकलेगा वो। चलिए, तो ये था, था भाई मेरा, मेरा पूरा स्फेरिकल मिरर को लेके। आ, इसकी जो नेक्स्ट क्लास आएगी उसके अंदर में हम इसके बहुत ही अच्छे न्यूमेरिकल्स के बारे में बात करेंगे, और न्यूमेरिकल्स आई थिंक आप लोगों को मैं इकट्ठा करवाऊंगा, मिरर और लेंस को इकट्ठा करवा देंगे, जिससे क्या होगा आपको एक कंसेप्ट बिल्ड करने में ईजी हो जाएगा कि भाई मुझे कौन से फॉर्मूले को कहां पर यूज करना है, ठीक है। कंफ्यूजन नहीं रहेंगे उस टाइम पे, तो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियरिटी के साथ में दोनों न्यूमेरिकल्स को एक साथ हम यूज करते हुए चलेंगे, ठीक है। कि लेंस के लिए मैं वो यूज करूं तो क्या होगा वो डेटा, जब मिरर के लिए मैं यूज करूंगा तो वो डेटा मेरे लिए क्या होगा। फिर हम बात करेंगे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन को लेके। तो नेक्स्ट जो हमारा आने वाला है वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आने वाला है, दैट विल बी रिफ्रैक्शन के बारे में डिस्कस करेंगे। रिफ्रैक्शन हमारा एक सेपरेट टॉपिक रहेगा, उसी में टी आई आर आ जाएगा और वो फिर पूरा हमारा रे ऑप्टिक्स था वो कंप्लीट हो जाएगा। प्रिज्म वगैरह इतने हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आ, <clears throat> फिर भी उनके बारे में हम देखेंगे, यहाँ पर सारी चीज़ें देखेंगे, बेसिक थ्योरी होगी वो आप लोगों को बता दी जाएगी, जो कि आपके ए ओ एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगी। आ, फिर हम बात करेंगे आ, हमारे जो वेव ऑप्टिक्स है उसके अंदर में चले जाएंगे भाई, और वेव ऑप्टिक्स बहुत वाइड है, लेकिन आपके एग्जाम के लिए जो ओरिएंटेड होंगे ना चीज़ें वो यहाँ पर बताएंगे। जैसे पोलराइजेशन की बात कर लें, डाइफ्रैक्शन की बात कर दें, ठीक है, इंटरफेरेंस की बात कर लें, न्यूटन रिंग्स के बारे में बात कर लेंगे, यंग डबल स्लिट के रिगार्डिंग बात कर लेंगे, बहुत सारे जो बीएससी के भी कंसेप्ट वहाँ पर जुड़ के आते हैं उनको भी वहाँ पर हम जोड़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो के अंदर में। इतने आप ये जितना भी कंसेप्ट आप लोगों को पढ़ाया गया ना, तो आप कोशिश कीजिएगा एक से दो बार इन चीज़ों को अपने नोटबुक के अंदर में नोट कर लीजिए और उन्हीं को आप बार बार रिपीट करेंगे, चीज़ों को देखते चलेंगे तो चीज़ें बहुत ईजी आप लोगों को समझ में आने लग जाएंगी, ठीक है। जो भाई आ, कुछ लोग होते हैं जैसे सिविल ब्रांच के अंदर में चले गए या फिर दूसरे इलेक्ट्रिकल ब्रांच के अंदर में चले गए हैं, वो जो यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं ना उनके लिए थोड़ी चीज़ें क्या हो जाती है एकदम ट्वेल्थ में पढ़ी होती हैं और बिल्कुल कॉन्टैक्ट में हट जाते हैं, तो उन्हीं के लिए थोड़ा सा क्या होता है बेस से उठा के मेरे को चीज़ों को लेके चलना पड़ता है। तो वो चीज़ें अगर बेस क्लियर हो जाता है ना चीज़ों का, तो आप न्यूमेरिकल भी देखना आप कितने स्मूथली, जब मैं डेटा आप लोगों को दूंगा तो आप इजीली उन चीज़ों को कर पाएंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, थैंक यू सो मच।